तो स्वागत है दोस्तों आपका हमारे यूट्यूब चैनल Genius Classes में। मेरा नाम अध्ययन प्रसाद है, ठीक है। मैं आपका अध्ययन, प्यारा अध्ययन सर फिर से एक नई वीडियो लेके आया हूँ। इस बार हिस्ट्री की, एक्चुअली हिस्ट्री की नहीं, Civics की वीडियोस लेके आया, वीडियो लेके आया क्लास नाइन के, ठीक है। इस एक वीडियो में मैं Civics आपको पूरा क्लियर कर दूंगा। जस्ट आपको इस लास्ट तक देखिएगा। Please do share, like and subscribe this channel and okay. And आइए चलिए शुरू करते हैं, क्योंकि बहुत सारे बच्चे बोले थे कि कल या परसों शायद उनके हिस्ट्री या Civics का एग्ज़ाम है, तो हिस्ट्री तो एक रात में कंप्लीट नहीं ना होगा, तो Civics मैं सोचा कंप्लीट कर लूँ ताकि कहीं से तो मार्क्स उठ जाए, ठीक है। तो please stay tune, let's go right. चलो ज़रा बुक लेके बैठिएगा, मैं भी बुक लेके बैठा हूँ, ठीक है, ताकि मान लीजिए कोई पार्ट आपको क्लियर फोटो ना हो या फिर या फिर कहीं ये पुरानी बुक है मेरी तो कहीं पे ज़्यादा करेक्शंस किए हो तो आपको क्लियर ना हो, तो प्लीज़ बुक लेके बैठना। <coughs> ये खांसी मेरा पीछा नहीं छोड़ रही। चलिए शुरू करते हैं, ठीक है। अ, हमारा पहला चैप्टर क्या है, Constitution एंड सेलिएंट फीचर्स, ठीक है। हमारा Constitution संविधान, ठीक है। संविधान किसने लिखा था? Sir doctor B R Ambedkar sir ने, ठीक है। वो हमारे क्या थे, first law minister of India थे डॉक्टर बी आर अंबेडकर, ठीक है। चलिए <clears throat> twenty, January twenty six holds a special place in people's mind. January twenty six को क्या हुआ था, our Constitution came into force. Question पूछ सकता है वन नंबर में कि when did when did our Constitution came into force? It's on twenty six January nineteen fifty I guess, nineteen fifty year आप जस्ट चेक कर लेना, ट्वेंटी सिक्स जनवरी श्योर है, ठीक है। और हमारा मोटो क्या है Constitution का, we the people of India, ठीक है, we the people of India. चलो ठीक है। <clears throat> Definition and need of the Constitution, definition क्या है और ज़रूरत क्यों है हमारी Constitution की, <clears throat> आइए देखते हैं। Constitution is that body that rules and laws according to which state is governed. एक Constitution एक वो बॉडी है जिसके, जिसके थ्रू एक एक कंट्री या फिर एक स्टेट गवर्न किया जाता है, ठीक है, चलाया जाता है। <clears throat> कोई भी चीज़ आपको एक रूल चाहिए ना चलने के लिए कि भाई मैं एक डायरेक्शन चाहिए होता है ना कि भाई अगर, अगर मुझे अपने फ्रेंड के घर जाना तो मुझे ऐसे ऐसे पहले राइट जाना है, फिर लेफ्ट जाना है, फिर सीधा जाना है, कैसे हुआ, वो आपको डायरेक्शन दिखा रहा है। तो आपका Constitution वही चीज़ है कि आपको एक रास्ता दिखाता है कि आप कंट्री कैसे चलाओगे, ठीक है। Rules, set of rules and regulations, okay. It defines the determines, क्या <clears throat> it defines and determines the form of the government, government का फॉर्म किस तरह का होगा वो बताएगा। Powers to be exercised by the various organs of the organs of the government, ये भी बताता है जैसे जो कि है the legislature, the executive and the judiciary. ये क्या करता है, तीनों के बारे में बताता है कि <clears throat> किस तरह से फंक्शन करेंगे, ठीक है। जो तीनों तीनों पार्ट होते हैं गवर्नमेंट के, आपको बताते हैं तो लेजिस्लेचर क्या होता है, लेजिस्लेटर, लेजिस्लेचर्स वो होते हैं जो कि हमारा लॉ को बनाते हैं, ठीक है। प्लीज़ कंफ्यूज मत होना, ठीक है, मैं आपको समझा दे रहा हूँ। लेजिस्लेचर्स जो होते हैं ना <coughs> <coughs> सॉरी, वो आपका लॉ को बनाते हैं, ठीक है, समझ गए। फिर आपका जो एग्जीक्यूटिव होते हैं, एक्चुअली देखिए एक्चुअली होता क्या है, पहले लेजिस्लेचर आता है, फिर जुडिशरी आता है और फिर एग्जीक्यूटिव आता है, ठीक है। बट बुक पर जुडिशरी या बुक में लास्ट दिया गया है, बट आपको बताता हूँ कैसे। लेजिस्लेचर जो होता है ना वो लॉ को बनाता है, ठीक है। जुडिशरी क्या करता है, जो जजेस होते हैं वो लॉ को चेक करते हैं कि भाई सही है कि नहीं, क्योंकि हम maximum of our M P M and M L As are illiterate. आप जानते होंगे ना, हमारा एम पी और एम एल ए का कोई क्वालिफिकेशन नहीं है कि भाई आपको इतना डिग्री चाहिए होता है या टेंथ ट्वेल्थ पास, कुछ नहीं, बहुत जन अंगूठा छाप भी होते हैं, ठीक है, समझ रहे हो ना, ठप्पा, तो वो भी रहते हैं। तो अब भाई वो कुछ भी डाल देंगे तो भाई कंट्री पे तो इम्प्लीमेंट नहीं कर सकते। कल को बोलेंगे भाई आ, दिन में कोई घर से निकलेगा नहीं, सब रात को निकलेगा, या सब रात को निकले कोई दिन में नहीं निकलेगा, कुछ भी, मतलब आप समझ रहे हो ना, एक वेग सा टाइप्स ऑफ रूल बना दे तो इम्प्लीमेंट तो नहीं कर सकते ना। तो अब क्या होता है, जुडिशरी क्या करता है, उस लॉ को चेक करता है, नहीं भाई ये सही है कि नहीं है, या फिर कॉन्स्टिट्यूशनल है कि नहीं है, या फिर इम्प्लीमेंट करने लायक है कि नहीं है, ठीक है। जब लेजिस-, जब लेजिस्लेचर लॉ बना दिया, जुडिशरी जब, जब चेक कर लिया, तो आता है एग्जीक्यूटिव। एग्जीक्यूटिव क्या करेगा, उस लॉ को एक छोटे से एरिया में इम्प्लीमेंट करे, चेक करेगा कि भाई जैसे सौ आदमी लोग में, ठीक है, जैसे कोविड का वैक्सीन फॉर एग्जांपल, आप समझ जाओ, कोविड का वैक्सीन, वैक्सीन जो, जो पहले जो टेस्ट करते हैं, सॉरी साइंटिस्ट होते हैं, वो लेजिस्लेचर वो बना रहे हैं, ठीक है, ठीक है। अब जो गवर्नमेंट ऑफिशियल जो डॉक्टर्स होते हैं या फिर जो होता है वो चेक करते हैं कि भाई ये, ये सही में इंसान के देने लायक है कि नहीं है, जुडिशरी। अब जो क्या करता है गवर्नमेंट, क्या करता है उसको दस, उसको गवर्नमेंट क्या करता है दस या बीस आदमी को चुन के लाता है कि भाई आप पे टेस्ट किया जाएगा, ठीक है। देखिए एक कंट्री का आबादी होता है मिलियन बिलियंस में होता है, हमारा बिलियंस में कंट्रीज, बहुत सारे कंट्री मिलियंस में होता है। तो अगर एक ही बार सबको दे दिया जाए तो फिर तो जो प्रॉब्लम या साइड इफेक्ट आएगा वो मिलियंस में आएगा ना, लेकिन जो दस आदमी रहेंगे तो साइड इफेक्ट जो है दस आदमी को ही होगा, ठीक है। तो, तो यही करता है एग्जीक्यूटिव, क्या करता है एक छोटा सा गाँव को या ग्रुप ऑफ एक टाउन को सेलेक्ट करता है, वो लॉ को इम्प्लीमेंट करता है कुछ महीनों के लिए, देखता है कि उसका रिजल्ट क्या आ रहा। अगर पॉजिटिव रिजल्ट है तो भाई वो बताएगा गवर्नमेंट को, सर ये सब इंप्लीमेंट हुआ, ऐसा ऐसा प्रोसेस है, लॉ काम कर रहा। तो गवर्नमेंट क्या करेगा, बिल पास कर देगा, बिल पास करेगा तो वो एक, जब पास हो जाएगा तो वो एक एक्ट बन जाएगा, मतलब लॉ में आ जाएगा, Constitution में ऐड हो जाएगा, समझ रहे हो। तो ऐसे होता है एग्जीक्यूटिव का काम, ठीक है। चलिए, the constitution establishes the rules of law, ठीक है, क्या रूल ऑफ लॉ कैसे चलता है। Our constitution is known as the fundamental law of the land. Fundamental law of the land मतलब क्या, कंट्री का जो लॉ है, मतलब जो नियम कानून किस तरह चलेगा, वही चीज़ हमारा constitution, because it is superior to the ordinary laws enacted by the parliament और स्टेट लेजिस्लेचर। देखो ये बोलता है कि जो हमारा Constitution है वो सुपीरियर है क्या, अगर मान लो आज कोई बिल या आज कोई लॉ बनता है, ठीक है, तो वो किस तरह से बनता है, किस नियम को देखते हुए बनता है कि हमारा Constitution में भाई ऐसे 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 प्रोसीडियर दिए हुए, उसको देख के ही एक नया बिल आता है। कोई भी चीज़ Constitution के अगेंस्ट नहीं जा सकता। तो क्या मतलब हुआ, Constitution क्या सबसे सुपीरियर हुआ, ठीक है, ये वही बोलता है।
Any <coughs> a law which violates any of the provision of Constitution shall be void, मतलब नल, हटा दिया जाएगा। कोई भी अगर लॉ आता है जो कि Constitution के अगेंस्ट आता है उसको संग संग वॉइड कर दिया जाएगा, उसको संग संग क्या हटा दिया जाएगा, ठीक है। Not value, it shall have no value of the authority, समझ गए। चलिए अब हमारा आता है, ये शायद आपका सिलेबस में नहीं है, फिर भी मैं बताता रहूँगा, किसी के स्कूल में एग्जाम में आ रहा हो, ठीक है, जल्दी से बता देता हूँ। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली क्या वाज अ मिनी इंडिया, समझ गए। छोड़िए, The Constitution of India was elected interim government of the Assembly on December 11, 1946. Doctor Rajendra Prasad was elected as the permanent president. <coughs> Constituent Assembly क्या हुआ, देखिए जो भी फ्रीडम पाने, मतलब जो Constitution असेंबली था वो पहले क्या किया, कुछ सेट ऑफ रूल्स बनाया, उसको खुद से पहले देखा कि भाई सब कुछ सही हो सकता है, उसके लिए एक इंटरिम प्रेसिडेंट को चुना गया टेम्परेरी, ताकि वो आ, मतलब ये करे, चेक करे। फिर जब जब सब कुछ सही चलने लगा तो क्या वो बाद में फिर एक परमानेंट प्रेसिडेंट को चुन लिया गया उस उस कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का, जो कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, ठीक है। ये रहा कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली, ठीक है। तो Drafting Committe, Drafting Committe का एक्चुअली कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, ये जस्ट पूछता है कि चेयरमैन कौन था, बी आर अंबेडकर सर था एज अ चेयरमैन, दिसंबर 1946 में आया था, ठीक है, बस। And the chairman of the Drafting Committe, और कुछ पूछेगा नहीं, ठीक है, टेंशन नहीं लेना। चलिए, date of enactment and adoption of the Constitution, ठीक है, आइए देखते हैं क्या कब हुआ था। हाँ सॉरी, नवंबर 26 1949 एडॉप्टेड हुआ था, ठीक है, ये एडॉप्ट किया गया था, ठीक है, जिसको बनने में जैसे टू थाउजेंड फोर्टीन सेवन में हमारा फ्रीडम आया था ना, न क्या बोलते हैं इसे, नाइनटीन फोर्टी सेवन में फ्रीडम हुआ था इंडिया को, तो हमारा Constitution को अडॉप्ट करने में कितना कब हुआ था, नवंबर 26 1949, ओके, विच टुक कितना दिन, it took some it took some two years eleven months and seventeen days for the assembly to finally adopt and enact the Constitution, ठीक है। असेंबली को इनैक्ट करने में कितना दिन लगा, दो साल ग्यारह महीना एंड सत्रह दिन। ये बोर्ड्स का एग्जाम में आ सकता है, वन मार्क्स का क्वेश्चन, how many days लिया था, two years eleven month seventeen days, be accurate with that, ठीक है। अब यहाँ पे आता है क्या, date of enforcement of the Constitution कब हुआ था, जैसे मैंने आपको कहा था Constitution came into force कब, January twenty six nineteen fifty, okay, remember this date. And be Doctor Rajendra Prasad was the first term of office as the president of India. कब कौन थे फर्स्ट प्रेसिडेंट, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, और प्राइम मिनिस्टर कौन थे, डॉक्टर जवाहरलाल नेहरू, ठीक है। चलिए <clears throat> ये पार्ट शायद आपका सिलेबस में नहीं है, ठीक है, तो इस पार्ट को मैं स्किप कर रहा हूँ इसके लिए for the time being, okay, for the time being, ठीक है। चलिए प्रियम्बल, अब हम आता है प्रियम्बल, ये भी शायद आपके सिलेबस में नहीं बट इंपॉर्टेंट पार्ट है बोर्ड्स के लिए, तो मैं आपको बता दे रहा हूँ, ठीक है। प्रियम्बल में क्या होता है, <clears throat> people of India solemnly resolve the Constitution into sovereign socialist secular democratic republic <coughs> ठीक है, आइए देखते क्या प्रियम्बल, अ, एक टर्म, अ, इंट्रोड्यूस किया गया था क्या, walk before the Constitution tell us the source of the object and content. Content preamble जो है ना वो आपको बताता है सोर्स और कंटेंट आपका क्या है Constitution के अंदर, ठीक है। एक चीज़ में दिया था justice, social, economic and political, आपको जस्टिस दे रहेगा। Liberty through expression, belief, faith and worship, आप कई, आप कुछ भी प्रोपोगेट कर सकते हैं, आपको लिबर्टी है देने कि भाई मुझे हिंदू बनना है तो मैं हिंदू कर सकता हूँ, या फिर मुस्लिम होना है तो मैं मुस्लिम बन सकता हूँ, सिख होना Sikh, etcetera. Liberty, equality, status of opportunity and promote among them all, equality man women equality, gender equality, black and white यहाँ तो चलता नहीं है, हर कास्ट क्रीड सेक्स में ये होना चाहिए, आपका क्या बोलते हैं, इक्वालिटी होना चाहिए, ठीक है। अपॉर्चुनिटीज़, लड़की जितना जो काम एक लड़का को होता है वही काम अगर एक लड़की भी करती है तो दोनों को वेज सेम होना चाहिए, जो कि आप समझ रहे हैं। <clears throat> It's a big deal, it is, it should, it should really be कि लड़के लड़की कभी भी they are all same, there shouldn't be any discrimination, okay girls keep it up. <laughs> Fraternity, assuring the dignity of individual and unity. Fraternity क्या होता है कि कोई भी एक इंडिविजुअल का जो एक मतलब एक सेल्फ रिस्पेक्ट होता है या फिर यूनिटी होता है ग्रुप में, उसको बनाए रखना। <coughs> सॉरी, <coughs> ठीक है, तो ये था हमारा प्रियम्बल, इसे आप पढ़ लेना कि क्या क्या पाँच आते हैं, ठीक है, पाँच या चार, सॉरी मैं जस्ट जीस में आपको जल्दी से बता रहा हूँ ताकि जिसका परसों एग्जाम है प्लीज़ इसे देख लेना। और बा-, इसके देखिए जो बोर्ड का सिलेबस मैं उसी से उठाया हूँ, ठीक है, आईसीएसई का सिलेबस उसी को फॉलो कर रहा हूँ, तो प्रियम्बल दिया हुआ नहीं था तो प्रियम्बल आएगा नहीं, ठीक है। और जिसका स्कूल में आएगा मैंने जस्ट में बता दिया क्या है, आप जस्ट देख लो, ठीक है। अब आता है हमारा क्या है यहाँ पे, हाँ, salient features of the Constitution पूछेगा क्या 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 है हमारा सेलिएंट फीचर, रिटन Constitution, ठीक है। क्या रिटन Constitution मतलब क्या, हमारा जो बुक है लिखा हुआ है, Constitution क्या लिखा हुआ है, सो रिटन Constitution, लॉजिक सब आता है, कोई इसमें गलती नहीं होना चाहिए। इसे मैं पढ़ दे रहा हूँ क्या, written Constitution is one which sets of four single written instruments most of the principle under which government shall be organise and conducted. क्या रिटन इंस्ट्रूमेंट्स, लिखा हुआ Constitution है, ठीक है, शायद ब्रिटेन में लिखा हुआ नहीं है, it's not a written Constitution, ठीक है। Unwritten Constitution is one which has never be codified by a constituent assembly. देखो रिटर्न एक्चुअली देखो पेपर में सब लिखा रहता है, ठीक है, पेपर में सब लिखा रहता, बट प्रॉब्लम, बट एक्चुअली यहाँ रिटर्न हम लोग क्यों बोलते हैं कि देखो अगर कोई भी जैसे जो लिखा हुआ है एट प्रेजेंट, ठीक है, अगर मान लो एक नया ऐड करना है तो उसके लिए पचास प्रोसीड्योर्स है भाई, बिल पास करना रहेगा, पार्लियामेंट में मेजोरिटी चाहिए, प्रेसिडेंट का सिग्नेचर चाहिए, राज्यसभा लोकसभा वगैरह वगैरह, जुडिशरी, लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव सब आते हैं। बट जो अनरिटन रहते हैं ना वहाँ पे ऐसा कुछ नहीं होता, उस कंट्री में कुछ नहीं होता। भाई आज मुझे इलेक्ट्रिसिटी पे एक बिल चाहिए, ठीक है भाई Constitution में ऐड कर दो, बिल आ गया, खत्म बात। That is the difference, okay. पढ़ लीजिएगा, सिंपल सा लॉजिक। <clears throat> हाँ, British Constitution is the best example of unwritten Constitution, जैसे कि मैंने कहा था आपको, ठीक है।
लेंदिएस्ट, जैसा कि जानते हैं दुनिया का सबसे लेंदिएस्ट Constitution कौन सा है? इंडिया का है। क्वेश्चन आ सकता है लेंदिएस्ट Constitution कहाँ का है? इंडिया का है, ठीक है। कुछ नहीं पूछेगा यहाँ पे, कुछ नहीं पूछेगा, ये पूछेगा आर्टिकल्स कितने हैं, थ्री नाइन्टी फाइव आर्टिकल्स हैं, ट्वेल्व शेड्यूल्स है, ठीक है। <clears throat> यूनाइटेड स्टेट सेवन आर्टिकल्स, कोई लेना देना नहीं आपको, क्यों है वहाँ पे, कुछ नहीं पूछेगा ये सब चीज़, ठीक है। मैं आपको जस्ट आपको ब्रीफ बताते रहा हूँ। हाँ, ये पूछ सकता है भाई कहाँ से क्या लिया गया था, ठीक है। देखो डायरेक्ट पॉइंट पे आता है, like Great Britain, Canada, Australia, India believes in parliamentary form of government. जैसे ग्रेट ब्रिटेन में है, फिर आपका कनाडा ऑस्ट्रेलिया में, इंडिया भी बिलीव करता है क्या parliamentary form of government. Parliamentary form of form of government क्या होता है, एक एक पार्लियामेंट होगा, वहाँ पे लोकसभा होगा, राज्य लोअर हाउस होगा, अपर हाउस होगा, प्रेसिडेंट होगा, प्राइम मिनिस्टर बैठेगा, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर आएगा। This is called parliament. हमारा पार्लियामेंट है ना दिल्ली में, <coughs> तो ये सब कंट्री में पार्लियामेंट यहाँ से लिया गया है, ठीक है। And rule of laws, following example USA, our constitution laid down principle of judicial review. USA की तरह हमारा क्या लिया गया, जुडिशियल जजेस। अगर आपको कोई भी कोई भी मतलब प्रॉब्लम होता है लीगल लीगल या फिर कुछ भी आपको मतलब पुलिस से हेल्प नहीं मिल रहा, आप कहाँ जा सकते हो, आप जज के पास जा सकते हो। हमारा फाइनल सुपीरियर कौन है, Supreme Court of India is the highest of the Indian of the Indian Republic, ठीक है। उसके ऊपर कुछ नहीं आता। सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर पर प्रेसिडेंट को भी, प्रेसिडेंट नहीं, प्राइम मिनिस्टर को भी हम लोग उतार सकते हैं, ठीक है। That is judicial review. कोई भी चीज़ पे जज रिव्यू करेगा। In other words, Supreme Court of India acts as a final interpreter of the constitution. जो आपका संविधान देखिएगा, जो भी आपका प्रॉब्लम होता है, आपको आपको बचाता कौन है, सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट। जो कोर्ट होता है, सुप्रीम कोर्ट हाईएस्ट कोर्ट होता है, तो हाई कोर्ट वगैरह जुडिशियल कोर्ट इसको लोएस्ट, उसके लोअर आता है, ठीक है। तो ये बोलता है इंटरप्रेटर ऑफ द कोर्ट क्या है। मान लीजिए आप, भाई मुझे तो नहीं ना पता कि मेरी मतलब इस Constitution के इस आर्टिकल में क्या लिखा हुआ है, ठीक है। आप मान लो एक लड़की है, ठीक है, एक लड़की है, उसको मैंने फिजिकली मारा, अब उसको तो नहीं ना पता भाई कि किस आर्टिकल में क्या लिखा है, वो क्या करेगी, पुलिस में एफ आई आर दर्ज करेगी। एफ आई आर क्या होगा, कोर्ट में जाएगा। अब कोर्ट में ये देखिए यहीं पे आए, कोर्ट में आ गया। अब कोर्ट जब क्या करेगा, जज आपका प्रॉब्लम सुनेगा, हाँ लड़की ने कहा सर इसने मुझे, एक बंदे ने मुझे मारा या फिर फिजिकली अब्यूज़ किया, ठीक है, एग्जाम्पल दे रहा हूँ, रिलेटिव एग्जाम्पल दे रहा हूँ। तो अब <clears throat> अब वो क्या करेगा भाई, अपना पन्ना पलटेगा जज, भाई अच्छा इस पीनल कोड के तहत, जैसे आपने मूवीज़ में देखा है ना, इस पीनल कोड के तहत आरोपी को धारा 384, 284, 31 जो भी है ब्ला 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 के तहत आपको दस साल की सज़ा, बीस साल के साथ क्या हुआ, इंटरप्रेट किया क्या Constitution को, पन्ना पलटा, क्या हुआ आपको बताया, हाँ हाँ, तो लड़की समझ गई, अच्छा अच्छा ये Constitution के अंडर हम पढ़ते हैं, ठीक है, समझ गए। चलिए <clears throat> democratic and republic, sovereign countries resides in the नहीं नहीं, ये सिलेबस में नहीं है, इसलिए स्किप हुआ हुआ है, ठीक है। आपका डायरेक्ट सिलेबस में क्या आता है, फंडामेंटल राइट्स आता है। आपको याद रखना पड़ेगा क्या क्या पॉइंट्स फंडामेंटल राइट्स में आते हैं, पूछेगा तीन मार्क्स में पूछ सकता है, <coughs> ठीक है, देख लीजिए, मैं एक्सप्लेन भी कर दूंगा। राइट टू इक्वालिटी, इक्वालिटी जैसा मैंने कहा था, हर इंसान मतलब Constitution के सामने हर इंसान बराबर है, चाहे वो मुकेश अंबानी हो या फिर मैं हूँ या फिर आप हो, एक लड़का हो या लड़की हो, जो भी हो, ठीक है, हर Constitution, Constitution के सामने हर कोई बराबर है, इक्वल है। राइट टू फ्रीडम, भाई आज़ादी का हक सबको है, मैं कुछ भी करूँ आपको कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, जब तक कि आपको कोई दिक्कत या किसी और कोई प्रॉब्लम ना क्रिएट करे, मैं कुछ भी करूँ, मैं वीडियो बनाऊँ नहीं बनाऊँ, मेरी मर्जी, that is my freedom, okay, मैं कुछ भी कर सकता हूँ। राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन, एक्सप्लॉयटेशन मतलब क्या, मैं किसी चीज़, मैं किसी को अब्यूज़ नहीं कर सकता, किसी को प्रॉब्लम नहीं कर सकता, ठीक है, तो उसके अगेंस्ट मुझे राइट दिया गया, भाई मुझे कोई मार नहीं सकता, कोई एक्सप्लॉइट नहीं कर सकता, कोई लूट नहीं सकता, कुछ भी नहीं कर सकता, ठीक है, जैसे मैं personal, personal right. Right of religion, religion भाई हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई, आप कोई भी धर्म हो, आप इंडिया में प्रोपोगेट कर सकते हो, अपने, अपने रिलीजन को और बढ़ा सकते हो, पढ़ा सकते हो, बढ़ा सकते हो, जो भी कर सकते हो, ठीक है। मैं हिंदू हूँ, मैं हिंदू को पढ़ा सकता हूँ, मैं हिंदू, हिंदुत्व पढ़ा सकता हूँ, कोई मुस्लिम है वो मुस्लिम इस्लाम पढ़ा सकता है, इसमें कोई इसको प्रॉब्लम नहीं होगा बाय the Constitution, ठीक है। That is why we are a secular country. Right to constitution remedies, remedies क्या है, जो आपको Constitution जो चीज़ आपको हेल्प प्रोवाइड होता है, रेमेडीज़ मतलब क्या होता है ना, हेल्प, ठीक है। तो Constitution जो है रेमेडीज़ प्रोवाइड करता है, हर किसी को उसका हक है, <clears throat> और कुछ नहीं पूछेगा, ठीक है। यहाँ पे डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स आपका यहाँ पे है नहीं, अ, मतलब एक सिलेबस में दिया हुआ नहीं था। सेक्युलर होता है कि state has no official religion, हमारा कंट्री का कोई, हमारा कंट्री का कोई ऑफिशियल रिलीजन नहीं है, ठीक है। Allow faith and worship to all, हम लोग सबको कर सकते हैं। <coughs> मैं एक्सप्लेन कर दूँ क्या क्या, ठीक है, जल्दी से। रिजर्वेशन ऑफ सीट्स क्या होता है, एस सी एस टीज़ को, जो कि मैं एस सी हूँ, ठीक है, पता नहीं आपको पता है कि नहीं, मैं एस सी हूँ, तो मुझे क्या है एज अ बैकवर्ड क्लास में हमें, हमें दिया जाता है, तो हमें क्या होता है एक रिजर्व सीट दिया जाता है कि भाई एग्जाम में मतलब थोड़ा कम नंबर है, या फिर कम नंबर इन द सेंस कि हमारे कुछ सीट रिजर्व रहते हैं कॉलेजेस में, गवर्नमेंट ऑफिशियल्स में, स्कूल में वगैरह, हर जगह कुछ फ़ायदे हमें मिले रहते हैं, कुछ रिजर्व रहते हैं सीट्स, ठीक है, यही है। अब आता है हमारा next chapter, fundamental rights, duties and directive principle state policy. आ, ये चैप्टर आपका सिलेबस में दिया हुआ नहीं था, ठीक है, बस मैं आपको ये मैं पेज इसलिए डाला हूँ ताकि आपको बता दूँ मीनिंग ऑफ फंडामेंटल राइट्स क्या होता है बता दूँ, ताकि मान लो सिलेबस में तो नहीं है, लेकिन ठीक है अगर एक नंबर में पूछ लिया तो कोई स्कूल में तो फिर उसके लिए राइट क्या होता है fundamental rights, the right guaranteed under, under the Indian constitution are fundamental in the case that they have been incorporated in the fundamental law of the land, that is the constitution, and can be enforced by the court.
फंडामेंटल राइट्स क्या होता है? आपका जो हक होता है, आपका जो हक होता है वो आपको क्या करता है, Constitution के द्वारा आपको मिलता है। भाई <clears throat> जीने का हक, एक्सप्लॉइटेशन, जितना राइट्स आपने पढ़ा ना, वो, वो सिक्स फंडामेंटल राइट्स आपको <clears throat> कोई नहीं छीन सकता, ठीक है, वो आपसे कोई नहीं छीन सकता, ये वही पार्ट बोलता है, ठीक है। कौन करता है? एनफोर्स बाय, इनको incorporated by the in the fundamental law of land, मतलब लॉ ऑफ लैंड मतलब कंट्री, ठीक है। And the constitution can be enforce by the court, court के द्वारा आप पे दिया जाता है सब कुछ, ठीक है। चलो खत्म, वहाँ पे कुछ नहीं है आपका। <clears throat> मीनिंग एंड सिग्न, अब हम आता क्या चैप्टर, Election कमीशन, ठीक है, Election, Election कमीशन, ये बहुत मस्त चैप्टर है, ठीक है, आपको ध्यान रखना पड़ेगा, इंपॉर्टेंट चैप्टर भी है, please. Election in a democracy, हम लोग डेमोक्रेटिक कंट्री में रहते हैं, कोई राजा वाजा हम लोग कंट्री का नहीं है, ठीक है। We elect the, we elect the people who govern us, ठीक है। यहाँ पे कोई राजा नहीं है, जैसे, जैसे नॉर्थ कोरिया में किम जोंग उन जो है राजा है, उसे कोई इलेक्ट नहीं करता, वो राजा है तो उसका बेटा भी वहाँ का प्रेसिडेंट या प्राइम मिनिस्टर जो भी है किंग बनेगा, उसका बेटा भी बनेगा, हाई <coughs> हायरार्की चलेगा, ठीक है, हायरार्की चलेगा वहाँ पे। <coughs> सॉरी सॉरी, ठीक है, प्लीज़ कोऑपरेट। तो हम लोग डेमोक्रेसी कंट्री में, डेमोक्रेसी डेमोक्रेटिक कंट्री में रहते हैं, तो यहाँ पे Election होता है, ठीक है। आइए प्रोसेस देखते हैं क्या क्या फॉलोइंग प्रिंसिपल्स है हमारा, अ, Election का। आता है हमारा क्या, universal adult franchise. Universal adult franchise क्या होता है, जो कि आपको पावर टू वोट करने के लिए देता है। जैसे कि अगर आप 18 होते हो या फिर 18 प्लस होते हो, then you can vote, that is me, you can't vote yet. जब आप ट्वेल्थ में जाओगे, शायद अभी आप 16 साल के होंगे, अब ना 16 भी नहीं 15 साल के होंगे I guess. After 3 years when you become 18 years old, then you get the right to vote, cast your vote, means you get the voter ID card. तो वही आपको बोलते हैं universal adult franchise, that means 18 years of age, after 18 you can vote. Secret ballot, secret ballot क्या होता है, मतलब एक्चुअली <clears throat> अभी तो सीक्रेट बैलेट बंद हो गया है, पहले क्या होता था ना, पहले बॉक्सेस होते थे, बॉक्सेस होते थे, ठीक है। तो आपको क्या करना रहता था ना, <clears throat> हर पार्टी का एक टिकट आता था, उस पर स्टैंप मारना रहता था, वो डाल दो, पे बैलेट में डाल दो, चिट्ठी कैसे डाल दे, चिट्ठी वैसे डालना था, <coughs> ठीक है। उसको बंद कर दिया गया है। अब हमारा आता क्या, ईवीएम आता है। अब हमारा क्या है, ईवीएम आ गया है, ठीक है। चलिए, that is secret ballot, okay. मतलब secret ballot in the sense कि मैं आपको बताऊँ क्या, सीक्रेट जो भी वोट हो, एक्चुअली वोटिंग जो होता है ना वो सीक्रेटली होता है। You can't show, means you, आपको कोई दिखाता, दिखा नहीं सकता आप किसी को कि मैं किसको वोट दे रहा हूँ, या फिर आपको कोई देख नहीं सकता कि आप किसको वोट कर रहे हो। That is secret ballot, okay. आप ईवीएम या फिर बैलेट पेपर बोलो ना, आपको बॉक्स में डाल देना, ये नहीं पता रहेगा कि भाई आप किसको स्टैम्प किए या फिर ईवीएम में किसको वोट किए, किसी को पता नहीं चलता, only you, it is a hidden box, okay, that is secret ballot.
Electoral choice electoral choice offered by the competition between political parties या बिटवीन मेनी कैंडिडेट्स। आपको Election का चॉइस दिया जाता है, भाई आपको बीजेपी पसंद है बीजेपी को वोट दो, कांग्रेस पसंद है कांग्रेस को वोट दो। यहाँ पे हमारे वेस्ट बंगाल में टीएमसी है, कहीं पे बीएसपी है, कहीं पे और भी उड़ीसा उड़ीसा में शायद पता नहीं है कौन है, नवीन पटनायक का पार्टी है, मतलब रीजनल पार्टी, बहुत सारे पार्टी। तो you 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 have the choice to vote, जिसको आपको वोट करना है, जो आपको लगता है भाई काम कर रहा है आप उसको वोट कर सकते हो, ठीक है, you have the choice. बहुत जगह लोग निर्दलीय लड़ते हैं, निर्दलीय इन द सेंस कि कोई पार्टी के नहीं होते, इंडिविजुअल लड़ रहे होते, आप उसे ही वोट कर सकते हो, ठीक है। <clears throat> सिग्निफिकेंस ऑफ Election नहीं दिया हुआ था आपके सिलेबस में, तो वहाँ पे छोड़ रहा मैं। अब आते हैं इंपॉर्टेंट पार्ट, ठीक है, ब्रीफ बताऊंगा, मस्त बताऊंगा, मज़ा आ जाएगा। देखो अब आपका टाइप्स ऑफ Election, तीन टाइप के Election होते हैं, आंखों में देख के बात करो, तीन टाइप के Election होता है, क्या क्या है, general general election, by election, mid term election, ठीक है। जनरल Election जो होता है वो नॉर्मल Election जो होता है, जैसे पीएम सीएम का जो Election होता है ना, वो नॉर्मल Election हो गया जनरल, जैसे 2019 में हुआ, 14 में हुआ, अभी आपके स्टेट में चल रहा होगा, हम वेस्ट बंगाल में दो महीने बाद Election चल होने वाला है, तो that is general election, the normal election one, okay. मैं ब्रीफ बता रहा हूँ, फिर आपको पॉइंट्स में जाऊँगा, ठीक है। <clears throat> अब बाई Election क्या होता है? बाई Election होता है, मान लो आ, किसी भी, जैसे मान लो हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी साहब है, ठीक है, मान लो कल उनकी, भगवान ना करे कल उनकी डेथ हो गई, ठीक है, तो क्या हुआ, बाई Election, अब तब क्या हुआ, ऑफिस तो खाली हो गया, प्राइम मिनिस्टर तो नहीं है अब, तो फिर क्या होगा, एक Election होगा, एक नया प्राइम मिनिस्टर जो बैठेगा वहाँ पे, समझ रहे, क्योंकि उन, उन, उन्होंने तो अपना फाइव इयर्स कंप्लीट नहीं किया, <coughs> उन्होंने तो अपना फाइव इयर्स कंप्लीट नहीं किया है, तो क्या हुआ, अ, तो उनकी डेथ हो गई, तो आपके ऑफिस तो खाली हो गया, तो भाई बिना प्राइम मिनिस्टर कंट्री तो चलेगा नहीं, तो एक बाई Election होगा। या फिर मान लो प्राइम मिनिस्टर साहब ने कल के आके सुबह उठते बोला भाई नींद नींद बड़ी अच्छी आई, चलो अब रिज़ाइन मार देते हैं, अब मज़ा नहीं आ रहा यार, अब प्राइम मिनिस्टर मिनिस्टर बनना नहीं, लोग बहुत बोलते हैं मुझे, ठीक है, तो क्या रिज़ाइन कर दिए, तो भाई पाँच साल का टर्म टर्म कंप्लीट तो नहीं हुआ, तो अभी तो एक या दो साल, एक या डेढ़ साल हुआ है, तभी भी साढ़े तीन साल बचा हुआ है, तो अब साढ़े तीन साल क्या खाली रहेगा प्राइम मिनिस्टर का? प्राइम मिनिस्टर का पोस्ट कभी नहीं खाली रहेगा। तो क्या होगा, एक बाई Election होगा <clears throat> कि एक की जो नया प्रेसिडेंट आए, प्राइम मिनिस्टर आएगा उनके लिए, ठीक है, ये रहा by election. Mid term election क्या होता है? मिड टर्म Election मान लो जैसे मध्य प्रदेश में हो, पता नहीं आपको पता है कि नहीं पता, मध्य प्रदेश में क्या हुआ, कांग्रेस की पार्टी थी, ठीक है, और एक लोकल पार्टी थी, तो क्या हुआ, उन्होंने मिक्स किया, तो क्या हुआ, बहुमत जो सरकार जो जो minimum amount of M P M L A जो चाहिए रहते हैं वो अगर बन जाती है, अगर मिल जाएगी तभी आप सी एम या पी एम बना सकते हो, बोथ स्टेट एंड सेंटर दोनों के लिए, ठीक है। तो ये एमपी में क्या हुआ, कांग्रेस और एक पार्टी मिलके <clears throat> कांग्रेस और एक पार्टी मिल क्या किया, मेजोरिटी बनाया, मेजोरिटी मतलब जो मिनिमम क्रॉस कर दिया, तो उनकी सरकार बन गई। लेकिन बाद में क्या हुआ, कांग्रेस का साथ जो <clears throat> जिसने ज्वाइन किया था, जो सेकंड पार्टी ने, उसने छोड़ दिया उसका साथ। तो क्या हुआ, अब वो मिनिमम जो रिक्वायरमेंट नंबर ऑफ सीट्स थे वो घट गए, तो अब वहाँ से हट जाना पड़ा। तो उसने क्या किया, <clears throat> अब जाके बीजेपी को ज्वाइन कर लिया, बीजेपी को ज्वाइन कर लिया। तो अब बीजेपी के पास क्या हो गया, मेजोरिटी आ गई, तो बीजे तो बीजेपी अब वहाँ पे आके बैठ गई। तो यहाँ पे क्या हुआ, एक Election हो गया ना, एक जो हटा उसका मतलब टेन्योर ख़त्म होने से पहले जब उसका हट जाता है, उसका मतलब क- सरकार गिर जाती है, तो एक नया सरकार आता है, तो कैसे Election होता है वहाँ पे, that is called mid term election. कब, पाँच साल का टेन्योर का बीच में जो Election होता है उसे क्या मिड टर्म कहते हैं, समझ गए। सी अब देखते जल्दी जल्दी क्या है। First general election on the basis of adult franchise were held in 1952 में पहला हुआ था। 47 में आज़ादी हुई थी, 52 में, 52 में पाँच साल का टर्म, 47 से 52 एडल्ट फ्रेंचाइज में ये Election हुआ था, ठीक है, first election. It this was a simultaneous election both for the Lok Sabha and all the legislative assembly. Lok Sabha और हर एमएलए वगैरह स्टेट के लिए सबके लिए एक बार एक ही बार हुआ था, ठीक है, first time. Therefore it is known as the general election. कब जनरल Election क्या, जैसे बोला ना लोकसभा राज्य कोई भी नॉर्मल जो Election था उसको हम लोग <clears throat> जनरल जनरल Election कहते हैं। जैसा सेकंड मैं थोड़ा मेडिसिन ले लूँ, सॉरी। <clears throat> स्टार्ट करते हैं। और मैं म्यूट नहीं, मैं मतलब इंटरप्ट नहीं किया, कंटिन्यू रखते हैं। दवाई तो खा रहा हूँ ना, इंसान ही तो हूँ। Second general election held in 1957, ठीक है, जैसे पाँच साल 52 के बाद 57 तो सेकंड हुआ। <clears throat> Some some state assemblies could not held along with election of the Lok Sabha. Lok Sabha ऐसे मतलब मान लो सेंटर में Election जब हुआ 57 में, तो कुछ स्टेट्स से जो Election उस टाइम नहीं करवा सके, ठीक है, वही कहता है yet election of the Lok Sabha continued and called general election, समझे। तो लोकसभा का जो जो जिस जो, जो नॉर्मल जो Election वो तो कंटिन्यू रहा, वो तो 57 के बाद हुआ, फिर आपका 62 में हुआ, 67 में हुआ, ठीक है, तो आपका Election कंटिन्यू चलता रहा, पर कुछ कुछ स्टेट उस टाइम नहीं करा पाए, लेकिन लोकसभा वाला Election तो हुआ ना, दैट इज जनरल Election, ठीक है, so it is called general election. जो इस बार फोर्टीन टू थाउजेंड फोर्टीन में जो हुआ वो क्या था, सिक्सटीन लोकसभा Election हुआ था, ठीक है। By election, election held to choose an member of the Lok Sabha और that of state legislature to replace a previous member who has resigned suddenly और डाइड। जैसा कि मैंने कहा था, सडनली डेथ हो गया या फिर रिजाइन कर दिया, तो उसके लिए क्या होता है, Election होता है, ठीक है। Uh, थोड़ा बुक लेके बैठना, इसलिए मैंने कहा था, जैसे साइड में तो देख रहे तो कट गया। Time certain seats may fall vacant because of members have either subjected to some disqualification, seats falling vacant in manner so also filled with by election, ठीक है। कैसे वैकेंट हो जाता है, वैसे जैसे कि मैंने आपको समझाया था, तो क्या होता है, बाई Election से सीट को भरा जाता है, ठीक है। जस्ट एकदम स्टोरी की तरह बताया हूँ, प्लीज़ समझना, कुछ नहीं करना, भर के लिख देना आपको, ठीक है। मिड टर्म Election जैसा कि मैंने कहा था, Lok Sabha on the और the state assembly may be dissolve before the term before the time is over.
Term is over. Dissolve in the sense क्या होता है? डिसॉल्व मतलब सरकार गिर जाती है, हमारे हिंदी में बोला है सरकार गिर जाती है, बहुत पाँच साल कंप्लीट नहीं कर पाती है, ठीक है। Mid term required constitution new house required करता है एक्सप्रेशन, ठीक है। Mid term election has no legal significance, कोई लीगल सिग्निफिकेंस इसका है नहीं, ठीक है, because election Lok Sabha is now called general election. अब जनरल, अब लोकसभा क्या कहते हैं, जनरल Election कह देते हैं, तो मिड टर्म का एक्चुअली कोई सिग्निफिकेंस है नहीं, ठीक है। अगर मान लो सरकार गिर गई तो फिर से Election होता है, तो अब क्या हो गया वो, तो, तो वो एक जनरल Election ही ना हो गया, ठीक है, तो वही ये कहता है। चलो अब नेक्स्ट पॉइंट आता है काइंड्स ऑफ Election. Election दो तरह के होते हैं, डायरेक्ट इनडायरेक्ट। अब आप सोच रहे हो डायरेक्ट इनडायरेक्ट क्या होता है भाई, तो डायरेक्ट इनडायरेक्ट वो Election होता है, सबसे बड़ा एग्जांपल है तो prime minister is elected directly and the president of India is elected indirectly, ठीक है। आप सोचें कैसे, जिसमें बताता हूँ आपको पहले स्टोरी की तरह। हमारे प्रधानमंत्री जी है नरेंद्र मोदी, श्री नरेंद्र मोदी जी, उन्होंने कि, उन्हें किसने सेलेक्ट किया ये बताओ। टाइम अप, हम ही ने किया था, ठीक है। <laughs> तो कैसे किया था? They were the, uh, the prime minister और the PM and the council of ministers were elected by the people of India. We voted, so he became the prime minister. But ऐसा कोई बंदा है जो कभी <clears throat> प्रेसिडेंट सर श्री ना, श्री रामनाथ कोविंद जी के लिए वोट किया हो? प्लीज़ कमेंट में बताना, मैं आपका ऑटोग्राफ लेने आ जाऊँगा, ठीक है, क्योंकि ऐसा है नहीं कोई, तो ऑटोग्राफ मिलने वाला नहीं मुझे। तो अब क्या सीन आ गया, क्योंकि लेकिन प्रेसिडेंट तो इलेक्ट होता ही है भाई, तो उसे कौन इलेक्ट करता, हम तो नहीं करते। तो वो अब उसे कौन इलेक्ट करता है, M L As, members of legislative assembly elect करते हैं किसे, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को, ठीक है, जो कि हमारे श्री रामनाथ कोविंद जी है। तो that becomes an indirect election because it is not elected by us, because he is not elected by us, ठीक है, समझ गए डिफरेंस। जिसे हम इलेक्ट करें वो Direct Election हो गया, जिसे, अ, मतलब एम पी एम एल ए मिल के जो इलेक्ट होता है वो Indirect Election हो गया, ठीक है, जो कि प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया है। चलो आइए जल्दी से देख लेते क्या है। Direct election, election is is one in which the voters directly choose their representatives in the legislator, legislature, ठीक है। In which the voters, voters कौन है, हम लोग हैं, चूज करते किसे, रिप्रेजेंटेटिव किसको, लेजिस्लेचर में चूज करते हैं। लेजिस्लेचर में समझ, जिससे मैं, जिसने जो लॉ बनाता है, ठीक है। In other words, in other words, they do not elect intermediate but actually vote for the person to represent in the parliament or state assembly or a local body as the case may be. <clears throat> ये कहता है कि वोट क्या, वोट किस लिए करते हैं, किसे करते हैं, मतलब जिसे जो हमारे स्टेट को रिप्रेजेंट करता है, हमारे डिस्ट्रिक्ट को जो रिप्रेजेंट करता है या फिर पंचायत को जो रिप्रेजेंट करता है, उसे कौन वोट करता है, हम ही वोट करते हैं ना, तो ये वही कहता है, ठीक है। चलो कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया, Members of the state legislative assembly Vidhan Sabha are directly elected by the people state concern, ठीक है, जिस कंसर्न जिस स्टेट से होते हैं आप लोग वहीं पे उसे इलेक्ट करते हो विधानसभा, ठीक है। Members of the local body gram panchayat, municipality corporation etcetera are directly elected by elected by the voters. आप नहीं जानते हो कि कभी आप वोट नहीं करते, बस मॉम डैड से कभी जाके पूछना, sir mom dad Direct Election क्या होता है, वो ज़रूर बता देंगे कि जो म्यूनिसिपैलिटी होता है, ग्राम पंचायत होता है, अगर आप पंचायत में रहते हो या फिर म्यूनिसिपैलिटी में रहते हो तो उसे भी इलेक्ट हम ही करते हैं। तो these are all direct elections, okay. जहाँ पे आप वोट करोगे that is Direct Election, बस खत्म, सिंपल सा लॉजिक, तू तू मैं मैं नहीं। <clears throat> Indirect election is the one which voters do not directly elect the representative to the legislature or head of the state, but elect an intermediate body which finally proceeds to elect the representative or the president of the of the case में भी। अब देखो सीन कैसे होता है यहाँ पे, सीन क्या क्रिएट हुआ, प्रेसिडेंट को इलेक्ट किया हम लोग नहीं किए, हम लोग किसे इलेक्ट किए, प्राइम मिनिस्टर के किए, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स को किए, ठीक है। और स्टेट में जो सीएम होता है, जो एमएलएस को इलेक्ट करते हो, मेंबर्स ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली को, जो कि सीएम बनते हैं जाके, फिर <clears throat> उन्हीं में से जो हेड रहता है सीएम बनता है, जो स्टेट में रहता है, ठीक है। अब क्या होता है, आप तो इलेक्ट किए भाई सीएम को, एमएलएस को, ठीक है, तो एमएलएस क्या करते हैं, अब वो जाके वोट करते हैं किसी एक बंदे को जो कि जाके प्रेसिडेंट बन जाता है। समझ आया स्टोरी क्या है? आपने तो इलेक्ट किया था भाई, मैंने तो इलेक्ट किया था एमएलए को, ठीक है। अब वो जब एमएलए जब बन जाता है तो जब सारे एमएलए पूरे स्टेट, जो स्टेट या पूरे कंट्री में जितने एमएलएज रहते हैं, सब मिलके एक बंदे को वोट करते हैं जो कि हमारा प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया होता है। तो Indirect Election हुआ, <clears throat> तो इनडायरेक्टली आप ही इलेक्ट किए प्रेसिडेंट को, जिसकी पार्टी रहेगी, जिसका स्टेट में ज़्यादा, मतलब जिसके ऑल ओवर इंडिया जिसके, जिस पार्टी का ज़्यादा एमएलएज रहेगा उस पार्टी का ही प्रेसिडेंट बनेगा। जैसे इस अभी क्या है, बीजेपी का ज़्यादा मेजोरिटी है, तो आपका प्रेसिडेंट कौन है, रामनाथ कोविंद सर है, जो कि बीजेपी के ही है, ठीक है। तो इनडायरेक्टली कैसे हुआ, आपने इलेक्ट किया एमएलएज को जो कि सीएम बनते हैं, समझो समझो सीन, तो आपने एमएलएज को इलेक्ट किया, ठीक है। मेरा एमएलए राजीव बनर्जी है जो कि डोमजूर से लड़ता है, <clears throat> आपका भी एमएलए होगा, घर में किसी से पूछना आपके एरिया में एमएलए होगा। तो आपने तो इलेक्ट किया सर, आपने तो इलेक्ट किया एमएलए को, तो वही एमएलए बाद में क्या करते हैं, इलेक्ट करते हैं प्रेसिडेंट को। तो इनडायरेक्ट हुआ कि नहीं? कान Direct Election में कान ऐसे, Indirect Election में कान ऐसे, कान आप ही पकड़ रहे हो, ठीक है। चलो, I hope you got it. Direct indirect election ही था, और आपका राज्यसभा वगैरह लेजिस्लेटिव काउंसिल आपका सिलेबस में नहीं दिया गया, तो मैं अभी इसमें नहीं पढ़ा रहा हूँ। अगर, अगर बोर्ड्स के एग्जाम में रिजल्ट में अगर मतलब दिया आपको, तो नाइन में ना, नाइन में तो होगा नहीं, एग्जाम तो आ ही गया है आपका, ठीक है।
डायरेक्ट Indirect Election का यहाँ पे देखिए डिफरेंस दिया हुआ है, प्लीज़ do read it. मैंने आपको जीस्ट में बता दिया क्या था क्या नहीं। नाउ नेक्स्ट हम लोग जल्दी, नेक्स्ट हम लोग आते हैं क्या मेंट बाय ग्राम सभा। वीडियो थोड़ा लंबा होने वाला है, प्लीज़ लास्ट तक देखिएगा जिसका एग्जाम है प्लीज़, नहीं तो फिर बाद में कुछ होगा तो मुझे मत बताना, ठीक है। और कुछ भी होगा please join our Telegram channel, channel for, for personal assistance और comment me in the comment box, okay. चलो, <clears throat> what is meant by Gram Sabha? Gram Sabha is a center of self governance at a village level. It is the, it is a forum that ensures direct participate, participative democracy. Gram Sabha जो होता है सबसे, सबसे छोटा होता है, जो कि ग्राम, ग्राम लेवल में होता है। भाई अब, अ, प्राइम मिनिस्टर मोदी तो मेरे भाई एक छोटा सा गांव है बिहार, यूपी, वेस्ट बंगाल में, कहीं भी स्टेट का, वहाँ पे तो है ना प्राइम मिनिस्टर मोदी आके काम करेंगे, नहीं। वहाँ पे क्या होता है, एक ग्राम सभा बैठती है, जो कि, जो कि पंचायत वगैरह होता है ना, पंचायत सुना होगा आपने, तो वहाँ पे वो इलेक्ट होती है, उसे भी आप ही इलेक्ट करते हो, ठीक है। तो वो रहा ग्राम सभा, जो कि क्या self governance of the village, village level में जो होता है उसे ग्राम सभा कहते हैं, ठीक है। एक सेकंड मैं थोड़ा बुक खोल लूँ, ये कटा हुआ है, कहीं जाइएगा नहीं यार। हम्म, ग्राम सभा, चलिए तो मैं ग्राम सभा वाला पार्ट बोल रहा हूँ, ठीक है। तो माउस वहाँ पे रुका हुआ है, आप देख लेना, बुक खोल के बैठा है इसलिए मैंने आपको बुक खोलने बैठा, बोलने बैठने बोला था। Gram Sabha comprises of all the adult registered as voters in panchayat area. The Gram Sabha therefore offers equal opportunity to all the citizens. Gram Sabha elects the Gram Pradhan who is, who has a tenure of 5 years. ये पॉइंट कहता है कि एक ग्राम प्रधान होता है, जैसे ग्राम में जो नहीं मुखिया होता है, हम लोग अगर हिंदी में बोलते हैं तो मुखिया कहते हैं, तो मुखिया को हम लोग इलेक्ट करते हैं। क्या करते हैं, इलेक्ट करते हैं, जो कि 5 साल का टेन्योर के लिए जो उस पंचायत का हेड रहता है, जो उस विलेज का हेड रहता है, उसका मुखिया कहते हैं, ठीक है, या फिर ग्राम प्रधान कहते हैं। अगर to be specific in the English word it's called Gram Pradhan, Pradhan, okay, and is elected for the tenure of 5 years, ठीक है। So this is the Gram Sabha which is an election held in the village level, village level, ठीक है। चलो <clears throat> सिटिंग ऑफ ग्राम, देखो सिटिंग ऑफ ग्राम सभा जो है यहाँ पे दिया, हाँ एक second, sitting of Gram Sabha, Gram Sabha at least sits in two, I think two meetings in year, देख लिया यहाँ पे, हाँ 2 मीटिंग्स in year, the first after the harvesting of the kharif, मतलब समर सीजन में एक, देखो कोई भी साल में मिनिमम आपको 2 साल बैठने, 2 बार बैठना ही पड़ता है एक साल में, ठीक है। फर्स्ट कब समर में, सेकंड कब बैठता है विंटर में। खरीफ क्रॉप, रबी क्रॉप जो होता है, विंटर समर का जो क्रॉप्स होता है ना वही दिया हुआ है। विंटर में एक बैठोगे और समर में एक बैठोगे, बाकी उसके बीच में आप कितना भी मीटिंग बुला सकते हो, but minimum you have to sit 2 times. तो ग्राम सभा जो होता है ना मीटिंग, सिटिंग मतलब यहाँ मीटिंग होता है, वो दो बार बैठेगा ही, ठीक है, पूरे ईयर में दो बार बैठेगा, एक कब समर में और एक कब बैठता है विंटर में। और उसके बीच में आप जितना बार मीटिंग बुला सकते, दस बार बुला सकते हो, कोई रोक टोक नहीं, लेकिन दो बार आपको साल में आना ही है, that is compulsory. चलो main topics, functions of Gram Sabha, ठीक है, आइए मैं बुक से देखता हूँ, वहाँ पे कटा हुआ है। <clears throat> Functions क्या क्या है, the function of Gram Sabha, आप प्लीज़ बुक लेके बैठो, मैं बार बार कह रहा हूँ आपको, ठीक है। एंड कुछ मार्क करना तो कर लेना, कुछ जैसे मैं कुछ बोल रहा हूँ तो आप उसे लिख सकते हो, ठीक है। अब वीडियो है, आप बार बार प्लेबैक कर सकते हो। चलो फंक्शंस पे हूँ मैं, फंक्शंस ऑफ ग्राम सभा, ठीक है। To approve the budget of the year, Gram Sabha को भाई एक देखो, कोई भी ग्राम में डेवलपमेंट के लिए सेंटर से या फिर स्टेट से उसको कुछ बजट मिलता है, पैसा मिलता है भाई ग्राम में डेवलपमेंट करने के लिए, जैसा कि सब जानते हैं। तो <clears throat> उस उस क्या करता है, उस, उस, उस बजट को जो अप्रूव करता है कि भाई इतने साल में मान लो हम उस गांव में एक स्कूल बनाना है, एक कुआं बनाना है, एक हॉस्पिटल बनाना है, तो उसके लिए एक बजट लगता है, उससे क्या करता है वो ग्राम सभा मिलके अप्रूव करता है, ठीक है। चलो next, to consider new taxes which the Gram Panchayat may like to levy levy. कुछ टैक्स भाई ग्राम पंचायत को कुछ टैक्स चाहिए तो <clears throat> उस ग्राम सभा उस गांव गांव में कुछ टैक्स चाहिए तो भाई मान लो जैसे कि मतलब किसी भी चीज़ पे कोई टैक्स लगता है ना, तो वो ये लोग डिसाइड करता है कि भाई कि मतलब पानी, मतलब गांव में पानी बहुत वेस्ट होता है, क्या करते हैं पानी पे टैक्स लगा देते हैं, तो ग्राम सभा डिसाइड करता है उस पर, ठीक है। चलो review the audit report of the last year's account of the panchayat. Audit report क्या मतलब बोलता है कि जैसे कि मान लो पिछले साल सौ करोड़ रुपए, सौ करोड़, हाँ मान लो सौ करोड़ एक अमाउंट बोलो मिला, तो भाई खर्च हुआ अस्सी करोड़, लेकिन बीस करोड़ बचा है ना, वही क्या करेगा फिर चेक करेगा भाई पिछले साल क्या क्या कहाँ पे खर्चा हुआ, कितना बचा कितना नहीं बचा, अच्छा बीस करोड़ बचा हुआ है, सौ <clears throat> दस करोड़ स्कूल में लगे, दस करोड़ हॉस्पिटल में लगे वगैरह करते करते खर्चा करते करते बीस करोड़ बचा हुआ है मेरे पास, तो इस साल हम लोग उसका यूज़ करेंगे, ठीक है। ये जो ऑडिट रिपोर्ट हुआ। As already stated, Gram Sabha elects the Gram Pradhan as well as the members of the Gram Panchayat. Gram Pradhan जो हेड होता है, जैसे कहा ना मुखिया आपको, उसको इलेक्ट करता है, और जो उसके साथ जो पाँच दस मेंबर होते हैं पंचायत के उन्हें इलेक्ट करता है, ठीक है। <clears throat> If the if the Gram Pradhan और द तो ग्राम प्रधान प्रेसिडेंट और the vice president are not working properly, they can be removed from the from their offices, provided two-thirds of the majority of the Gram Sabha passes a resolution that affect. <clears throat> भाई अगर कोई ग्राम प्रधान बैठ गया अपने ऑफिस में, मतलब ग्राम प्रधान बन गया या फिर उसका जो मिनिस्टर्स बैठ गए या फिर जो पंचायत के लोग बैठ गए, काम ही नहीं कर रहे, तो भाई महाराजा तो नहीं बना के बैठे हैं, ठीक है, फोकट का तो पॉपकॉर्न खाने नहीं बैठे भाई, वो बस बस प्रधान बन गया भाई, ऐसे ऐसे काम वाम करना नहीं, पॉपकॉर्न खा रहे, कोल्ड ड्रिंक खा रहे, मजा करना और क्या, चलेगा नहीं, लात मार के निकाल दिया जाएगा, ठीक है। तो ये वही कहता है कि आपको क्या टू थर्ड रेजोल्यूशन पास करना पड़ता है बाकी जो मेंबर्स होते हैं ग्राम सभा के, कि भाई ग्राम सभा वाला जो पंचायत जो, जो हेड है, प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट काम नहीं कर रहे, तो क्या करना पड़ता है, टू थर्ड मेजोरिटी को पास करना पड़ता है कि भाई he is not working, he should be removed. अगर पास हो जाता है येस, तो फिर वो हट जाता है, ठीक है। Two third, remember the word two third.
<clears throat> और क्या है, and oversees all the activities regarding the village. Oversees all the all the activities regarding the village मतलब क्या हुआ, इस विलेज में जो काम हो रहा है, मान लो बिजली आ रहा है कि नहीं आ रहा है, या फिर जो ऑफिस का हॉस्पिटल चल रहा है कि नहीं चल रहा है, स्कूल पढ़ा रहा है कि नहीं पढ़ा रहा, भाई बुला कर टेबल टेनिस खिला रहा है, लूडो खिला रहा है, तो फिर स्कूल थोड़ी ना हुआ, मजाक चल रहा क्या। तो हर चीज़ देखता है कि, कि विलेज में हर चीज़ सही से काम कर रहा है कि नहीं कर रहा, ठीक है। चलिए समझ गए। अब आता है ग्राम पंचायत। मीनिंग क्या होता है, gram panchayat is an executive wing of the Gram Sabha. Executive <clears throat> जैसा कि मैंने आपको कहा था, एग्जीक्यूटिव क्या होता है, कोई भी मान लो ग्राम में कोई भी नियम वियम आया तो एग्जीक्यूटिव क्या करता है, उसको एग्जीक्यूट करके देखता है कि भाई काम हो, ये चीज़ काम कर रहा है कि नहीं कर रहा, ठीक है। तो ये वही है। It ensures the constitution makers dream of Gram Swaraj is dream of Gram Swaraj is realised. देखते क्या है। हम्म। ये लोग इंश्योर करते हैं कि जो Constitution मेकर जो ड्रीम जो है ना कि ग्राम मतलब जो गांव है खुद से उगाए खुद से खाए, इतना ताकतवर ग्राम बन जाए, उसको मतलब उस मोटिव को ये लोग टेक इन कर सके, मतलब अचीव कर सके, यही ये लोग का मोटिव है, ठीक है। Panchayat does not mean, panchayat does not, panchayat does not mean that it will have only five members. Panchayat में कोई ज़रूरी नहीं है कि लोग सिर्फ पाँच ही मेंबर रहेंगे। The state government decides the number of panchayat panch, panchayat के मेंबर्स को पंच कहते हैं, according to the population of the village. मान लो विलेज छोटा है पाँच लगेगा, विलेज बहुत बड़ा है दस चाहिए, दस भी दे सकते हैं, स्टेट गवर्नमेंट डिवाइड डिसाइड करता है, ठीक है, ये वही कहता है। चलो <clears throat> हमारा नेक्स्ट टॉपिक आता है, ये क्या है, नहीं हाँ तो कुछ चाहिए नहीं। देखो हाँ, फंक्शंस ऑफ द पंचायत, सीधे सीधे फंक्शंस पे आओ फटाफट। <clears throat> फंक्शंस में क्या क्या कहता है, चलो पहला part, civic functions and welfare function. Civic functions क्या, provision of self safe drinking water and provides with involves construction and maintenance of public wells and tanks. Civic मतलब क्या, हम लोग के लिए, सिविलाइज, अरे Civics मतलब क्या, हम ही लोग के लिए, ठीक है। सिविक फैसिलिटीज़ हम लोग को प्रोवाइड करने, और वेलफेयर किसके लिए, हम ही लोग के लिए, जो जो गांव में आदमी लोग हैं। क्या पहला क्या है, पानी। भाई जो गांव में पानी नहीं आएगा वहाँ पे आप एसी लगवा लो कोई काम का नहीं है, हॉस्पिटल लगवा लो कोई काम का नहीं, भाई पानी पहले चाहिए मेरे को, है ना। पानी किसको नहीं चाहिए भाई, हाथ उठाए मार खाएगा। चलो प्रोविजन क्या, provision of safe drinking water which involves construction maintenance. भाई सेफ ड्रिंकिंग वाटर या फिर जो इसका काम क्या है पंचायत लोग का, सेफ ड्रिंकिंग वाटर प्रोवाइड करना, उसके लिए फैसिलिटीज़ क्या, टैंक्स बनवाना, वेल बनवाना, ये सब बनवाना, ठीक है, लोगों का काम है। Health care facilities for which the panchayat set up dispensaries and health centres, ठीक है। हेल्थ सेंटर, हॉस्पिटल हॉस्पिटल बैठाना भाई गांव में ज़रूरत है ना, अगर गांव में कोई बीमार पड़ता तो ना दस पचास किलोमीटर जाके एक शहर में जाएगा इलाज करता तो, तो गया भाई, राम राम सत्य है भाई, सॉरी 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 सॉरी, ये वो कोई कभी रिपीट मत करना ये लाइन।
Arrangements of primary and secondary education, भाई एजुकेशन प्रोवाइड करेगा। अब गाँव का लड़का अगर सब शहर में आ जाता है फिर शहर वाले कहाँ जाएंगे, इतनी पॉपुलेशन गाँव में है, तो क्या वहाँ पे क्या करना, सेकेंडरी एजुकेशन या प्राइमरी मतलब के जी से लेकर फाइव, फाइव से लेकर टेन, टेन ट्वेल्व तक प्रोवाइड, मतलब बेसिक जो एजुकेशन है प्रोवाइड करना, ठीक है। चलो <clears throat> upkeep of food, up, uh, upkeep of roads, footpaths and culverts, पता नहीं क्या है भाई कलवर्ट्स एक्चुअली पता क्या होता है, मैं बताता हूँ। अ, जैसे, जैसे रोड वोड के नीचे नहीं, रोड या ब्रिज के नीचे या फिर रेलवे, अ, ब्रिज के नीचे क्या होता है, टनल रहते हैं, नाला वाला बड़ा सा, बहुत बड़ा सा नाला जहाँ सब, सब एक साथ चल जाता है, वही होता है, ठीक है। रोड बनाना चाहिए, फुटपाथ बनाना चाहिए गाँव में, तो सब ये सब पंचायत काम करता है, ठीक है। गुड ड्रेनेज, भाई पानी जम जाएगा नहीं तो रास्ते पे नहा लोगे आप, डूब जाओगे। स्ट्रीट लाइट्स वगैरह, लाइट रहेगी नहीं तो भाई भूत दिख जाएगा आपको, सच्ची बता रहे हैं। <clears throat> Welfare expect, uh, expectant mothers and their babies, babies and mothers के लिए कुछ वेलफेयर स्कीम वगैरह लाए। Launching welfare programs of women youth and children, women youth और चिल्ड्रन लोग के लिए भी कुछ, uh, प्रोग्राम्स वगैरह लेके आए, तो ये कहता है। तो हमारा नेक्स्ट टॉपिक आता है डेवलपमेंट फंक्शंस, ठीक है। डेवलपमेंट फंक्शन आइए देखते क्या है। Please I repeat again, keep the book in front of you, okay. चलो डेवलपमेंट फंक्शंस यहाँ पे क्या क्या है। Development activities include minor irrigation schemes, rural electrification, vocational education, cottage small scale industries, चलो फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज वगैरह। ये क्या इरिगेशन, माइनर इरिगेशन देखो स्कीम्स क्या होता है, मान लो आ, कोई भी गांव में अगर मान लो सूखा पड़ गया, ड्राउट आ गया या फिर फ्लड आ गया, तो सूखा पड़ गया, ठीक है, फ्लड आ गया या बारिश नहीं हो रही, तो अब आप, आपका जो क्रॉप उसको तो पानी चाहिए होगा, है ना, तो आप क्या रेनफॉल पे तो डिपेंड सोल नहीं रह सकते, you have to have some alternative of the rainfall. तो, <clears throat> तो आपके लिए कुछ इरिगेशन, माइनर इरिगेशन स्कीम्स वगैरह रखिएगा। वहाँ पे जो सभा या पंचायत है वो क्या करेगी, कुछ पैसे रखेगी, कुछ स्कीम्स लाएगी वगैरह कि भाई इतना पैसे आपको मिलेंगे अगर आप ऐसे क-, का-, काम करोगे, या फिर कुछ इरिगेशन के लिए कुछ फैसिलिटीज़ प्रोवाइड किया जाएगा, तो वो माइनर इरिगेशन स्कीम्स हुआ। रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन, इलेक्ट्रिफाई आज भी बहुत सारे गाँव में है, पता नहीं है कि नहीं, पर मैं सुनता हूँ बहुत सारे गाँव जहाँ पर अभी तक बिजली नहीं पहुँची है या चौबीस घंटे बिजली अभी तक नहीं पहुँची है, तो वहाँ पर उस पर वो काम करेंगे। वोकेशनल एजुकेशन जो होता है, मतलब किसी भी चीज़ के, मतलब एक अनस्किल्ड लेबर जो होता है ना, वहाँ पे एक ट्रेनिंग दिया था। वोकेशनल एजुकेशन होता है किसी चीज़ का ट्रेनिंग ताकि आप उसको जाके बाद में यूज़ कर सके for in pursue of permanent jobs, okay, that is cottage small scale industries including food processing industries. देखो स्मॉल स्केल मतलब होता है ना, जैसे कोई फूड प्रोसेसिंग मतलब जैसे, अ, गेहूँ वगैरह आटा हुआ जो प्रोसेस बनाने का होता है वो सब चीज़ को और, अ, और ज़्यादा बढ़ा, बढ़ावा देने का। Rural housing specially for the poor and deprive section of the, uh, section of the society. इसमें क्या है कि मान लो बहुत सारे गरीब जिसके पास आज भी घर वगैरह नहीं है, तो उनको भी क्या किया जाता है, कुछ हेल्प करे ग-, प्रोवाइड करने में, कुछ घर छोटा सा एटलीस्ट किसी को। देखिए खाना से बड़ा एक छत होता है, जब आपका छत आ जाएगा तो आप खुद पे खुद खाना उगा लोगे, आप भी कहते हैं ना, तो यही, तो यहाँ पे इसको हेल्प डेवलपमेंट स्कीम्स में ये सब आते हैं फंक्शंस, ठीक है।
अब आता है regulatory regulatory and general administrative functions. देखो जैसे मैंने कहा था ये पार्ट थोड़ा सा कट गया है बुक। यहाँ पे कहता था फंक्शंस क्या क्या है regulatory and general advisory functions का, registration of birth, deaths and marriages. किसी भी जगह को, किसी भी गांव, किसी भी सिटी, किसी भी कंट्री को अपने कंट्री स्टेट, कंट्री स्टेट या विलेज में ये रिकॉर्ड रखना पड़ता है कि भाई वहाँ पे कितने लोग मर रहे हैं, कितने बच्चे बॉर्न हो रहे हैं, कितना मैरिजेस हो रहा, <coughs> जो कि बाद में यही सेंसस में काउंट, सेंसस में काउंट होता है, मतलब पॉपुलेशन निकालने में ईजी होता है, ठीक है। कोई भी स्कीम मान लो, अगर किसी गांव में मुझे पता है भाई दस आदमी रहते हैं, मान लो दस आदमी रहते हैं, तो आपको अगर कोई भी स्कीम लागू करोगे तो आपको आइडिया रहता है ना भाई, अच्छा दस ही आदमी है वहाँ पे, तो ठीक है दस आदमी के लिए कोई क्या स्कीम लगता है। अब मान लो किसी शादी हो गई तो ग्यारह हो गया, हुआ ना, अच्छा ग्यारह हो गया, रजिस्टर हो गया, अच्छा अच्छा इसकी शादी हो गई तो वहाँ पे ग्यारह का मतलब ग्यारह आदमी का स्कीम लगेगा, समझ रहे हो ना आप ऐसे। ये तो this is very important. Next आता है आपका क्या मेंटेनेंस, नीचे स्क्रॉल करो, हाँ मेंटेनेंस और maintenance of watch and ward service services, ठीक है। चौकीदार, चौकीदार नरेंद्र मोदी जी कहते हैं ना चौकीदार, तो वही चीज़। देखो सिक्योरिटी सबको ज़रूरत है भाई, गांव में कोई सिक्योरिटी गार्ड तो नहीं रखता क्योंकि आप घर, ठीक है, तो चौकीदार जो नहीं होता, जागते रहो जागते रहो वगैरह, रात को आके जब भूत की तरह डिस्टर्ब करता है, मुझे तो पसंद नहीं भाई, सच्ची बता रहा हूँ, वो सीटी मारता है, मेरे को एकदम पसंद नहीं है, गंदा लगता है। मैं तो एक बार डर भी गया था, ठीक है। तो वो चीज़ के लिए भी मेंटेन करता है भाई, ताकि चोरी वगैरह ना हो, क्योंकि बहुत सारे गांव में क्या होता है पुलिस वगैरह थोड़ा कम ही रहता है, स्टेशन कम रहते हैं, दूर रहता है, हर जगह पुलिस का चौ-, अ, मतलब राउंड मारना is not possible. तो उसके लिए क्या करता है चौकीदार वगैरह सिस्टम को भी लाता है ये लोग, मेंटेन करता है। Maintenance of common property of the village, मतलब common property in the sense कि जो स्कूल वो बनाएगा या फिर जो रोड बना रहा है या फिर जो हॉस्पिटल बना रहा है, वो सबको क्या करता है मेंटेन करता है, ठीक है। Helping the government in maintaining law and order, helping the government in maintaining the law and order. देखो <clears throat> अब प्राइम मिनिस्टर मोदी तो एकदम गांव में घुस के तो लॉ ऑर्डर देखेंगे नहीं भाई यहाँ पे काम सही से हो रहा है कि नहीं हो रहा, तो उसके लिए ये लोग क्या करता है, हेल्प करता है भाई लॉ ऑर्डर, मतलब, अ, कोई भी अपना लॉ को हाथ में ला ले, मर्डर वगैरह जो भी होता है सबको मेंटेन करने में हेल्प करता है, ठीक है। चलिए अब आता है क्या नेक्स्ट हमारा जुडिशियल फंक्शंस। बुक में जुडिशियल फंक्शन, जुडिशियल फंक्शंस मैं आपको ब्रीफ दे देता हूँ क्या होता है। जैसे, जैसे कि हम मेरे और आपके लिए क्या होता है, जज होते हैं ना, हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट, तो यहाँ पे जो प्र-, जो पंचायत होता है वहाँ पे ये लोग जज हो गए। अब एक गांव का आदमी जो कि पढ़ा लिखा नहीं है उसको क्या पता सुप्रीम कोर्ट क्या है, मतलब ऐसे होते हैं बहुत लोग होते हैं जो आज भी ये नहीं जानते सुप्रीम कोर्ट क्या होता है, खाली इतना पता कोर्ट होता है, अब क्या होता है कैसे होता है कौन करने जाए, किसान को क्या पता। तो अब उसको न्याय कहाँ मिलेगा, अब तो दौड़ेगा नहीं ना भाई शहर आके। अब जैसे मैं वेस्ट बंगाल, अब कोई, कोई किसी गांव का आदमी होगा, अब आएगा भाई कोलकाता आएगा, यहाँ पे कहाँ खोजेगा, कैसे खोजेगा, पैसा लगेगा वगैरह, इतना रहता तो वो उतना गरीब रहता नहीं, ठीक है। तो वहाँ पे एक जो, जो हेड होता है, प्रधान होता है, वो क्या करता है, एक मीटिंग बैठाता है बाकी सब पंच को लेके, पंच जो होते हैं ना, जैसे हमें एम पी एम एल ए कहते हैं, वहाँ पे पंच कहते हैं, जो कि उसके स-, जो साथी रहते हैं, उनके साथ क्या करता है, मीटिंग बैठाता है, फिर चर्चा करता है, गैदर करता है भीड़ को, फिर जो कल्प्रेट है और जो विक्टिम है उन लोगों को बैठाता है, भाई क्या क्या प्रॉब्लम है, तो अपना जो जो सही लगता है उस हिसाब से जो पंच है, जो हेड रहता है, अपने डिसीजन सुनाता है, नहीं नहीं भाई आप सही हो आप गलत हो। तो ये हुआ जुडिशियल फंक्शंस हेल्प करता है पंचायत, पंचायत, ठीक है। आइए देखते हैं, important function of panchayat is to secure speedy and inexpensive justice to the villages. जैसा कि मैंने कहा स्पीडी मतलब संग संग, भीड़ है तो संग संग, आपने बकरी चोरी की है अगर देखा है तो यू आर चोर, खत्म बात, घूमना फिरना नहीं है, ठीक है। <coughs> Sorry, at some places panchayat itself acts as a court, जैसे कि मैंने कहा था कोर्ट की तरह एक्ट करता है, in a separate institution which only administration, only administrator administers justice, ठीक है, जस्टिस देता है। Uttar Pradesh there is a Nyaya panchayat for each block, हर उत्तर प्रदेश में, क्योंकि उत्तर प्रदेश बहुत बड़ा सब, uh, बहुत बड़ा स्टेट है, हाईएस्ट पॉपुलेशन है वहाँ पे, ठीक है। अब फिर बुक देखिए, वहाँ थोड़ा हो गया, टेढ़ा हो गया, तो बुक में देखो the jurisdiction of Nyaya panchayat varies from state to state, state to state where के वैरी करता है। अब panchayat tries only petty civil suits relating to movable property minor offences. तो पंचायत क्या करता है, सिर्फ सिर्फ जो मतलब छोटा छोटा चीज़ है, तो जैसे कोई छोटा मोटा चोरी हुआ वगैरह, जैसे मैंने कहा ना बकरी चोरी कर ली भाई, अब इसका तो सुप्रीम कोर्ट जाओगा तो वो भी जज भी बोलेगा भाई कहाँ से आते हैं ये लोग, ठीक है। वहाँ पे किसी का रेप हो चुका है या फिर किसी का मर्डर हो चुका है और ये भाई बकरी चोर लेके आ रहा, तो समझ रहे हो आप मेरा बात, <laughs> ठीक है। और जैसे कि एग्जांपल्स में दिया हुआ है यहाँ पे, पिटी थेफ्ट, अनऑथराइज ट्रेसपास मतलब परेशान करना वगैरह, unauthorised occupation of public places जहाँ पे वही वही जब्त कर, अरे यार कब्जा कर लेना, occupation of public sorry cheating and and assault fall within the jurisdiction of panchayat, ठीक है। चीटिंग वगैरह मतलब धोखेधड़ी वगैरह जो होता है ना, पार्टनर पार्टनर धोखा दे दिया वगैरह, चलो ठीक है। तो ये रहा part. Panchayat have no power to imprison किसी को, किसी को जेल में बंद नहीं कर सकते। Maximum fine they can is up to thousand rupees, समझ ही रहो क्या हालत है, ठीक है। चलो सोर्सेज ऑफ इनकम पंचायत पूछा नहीं है। अब हमारा आता है नेक्स्ट आता टॉपिक आता है Panchayat Samiti, ठीक है, इसे ध्यान से पढ़िएगा, सुनिएगा। Panchayat Samiti क्या है? Panchayat Samiti जो होता है ना वो पंचायत सभा के ऊपर होता है, मतलब पंचायत सभा Panchayat Samiti के नीचे आता है, ठीक है। चलो अब Panchayat Samiti is an intermediate body which coordinates the activities of all the village panchayats in each block. Get it? अब समिति क्या करता है, हर ब्लॉक में जो विलेज पंचायत है उसको कोऑर्डिनेशन चेक करता है, भाई सही से काम कर रहे हो या कि नहीं कर रहे हो, क्योंकि देखो किसी को भी चाहिए ना कि भाई उसके ऊपर कोई है तो कोई भी नज़र रखे, सभी जानता है, तो, तो फिर काम करेगा नहीं ना। अगर आपके मॉम डैड आपका आपको बोलेंगे नहीं भाई बेटा पढ़ो पढ़ो, तो भाई घंटा ना पढ़ने वाले हो, कुछ कुछ को छोड़ के, एक्सेप्शन और ऑलवेज है। मेरे ऐसे लड़के तो कतई ना पढ़े, ठीक है। आइए, <clears throat> Panchayat Samiti known as different names, different states में, डिफरेंट स्टेट्स में डिफरेंट नाम दिए जाते हैं। उत्तर प्रदेश में क्या कहा जाता है? <clears throat> खिसरा समिति, एरिया कमेटी। इन मध्य प्रदेश क्या कहता है? जनपद पंचायत। इन गुजरात क्या है? तालुका पंचायत। आंध्रा में क्या है? आंध्रा, बिहार, महाराष्ट्र में, वेस्ट उड़ीसा में क्या कहा जाता है? Panchayat Samiti. एंड इन तमिलनाडु क्या? यूनियन काउंसिल। ये लोग तो अलग ही लेवल के हैं, ठीक है। तो ये रहा, इसमें कुछ इंपॉर्टेंट नहीं, बस Panchayat Samiti के आपको पढ़ना होगा, दो नंबर का जो क्वेश्चन आएगा उसमें पूछ सकता है, ठीक है। चलिए मेन जो है, मेन जो है हर चीज़ का फंक्शन याद रखना आपको, ठीक है। Functions of Panchayat Samiti, <clears throat> number one, civic facilities and development functions. जैसे कि आपको उसमें था सिविक फैसिलिटीज और डेवलपमेंट जो था वो इसमें भी दिया हुआ है। सबका काम देखिए ऑलमोस्ट सेम रहेगा, ठीक है। <coughs> चलिए number one, rural health programme. By now, nearly 25,000 primary health centers and more than 3,000 community health centers have been set up to provide health services in the villages. कुछ समझाने का नहीं है इतना भाई, यहाँ पे सेट हो चुका है, ठीक है। हेल्थ सर्विसेज मतलब प्रोग्राम्स, मतलब कोई भी प्रोग्राम हो गया, ब्लड डोनेशन हुआ, हॉस्पिटल हुआ, कैंप हुआ, डॉक्टर्स का विजिट जो भी है, ये इसी में आता है, ठीक है। वाटर सप्लाई, <clears throat> ये लोग क्या मेंटेन करता है? Road and regulation of market, water supply, ठीक है। मार्केट वगैरह मान लो जैसे कि कोई भी आके वहाँ पे आदमी अगर सौ रुपये का सामान को पाँच सौ में नहीं बेच सकता, ये लोग ठोक देगा, ठोक देगा मतलब चेक पे डालेगा, भाई कहाँ से, अमेरिका से ला रहे हो, ठीक है। मार्केट रेगुलेशन वो हुआ। और फिर आता है functions relating the agriculture, animal husbandry, fisheries. Agriculture वगैरह जो हुआ, कैसे मतलब उसको सही से सब कुछ कर रहा है कि नहीं कर रहा, जो गवर्नमेंट जो स्कीम प्रोवाइड करती है सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट, वहाँ तक पहुँच रहा है कि नहीं पहुँच रहा है। एनिमल हस्बेंड्री में हेल्प करता है, फिशरीज में हेल्प करता है ये लोग, ठीक है। Improved seeds, improved seeds quality provide करता है। डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पेस्टिसाइड, सही पेस्टिसाइड, गलत नहीं जो कि हार्मफुल टू प्लांट्स हो, ये सब नहीं देता। Improve variety of agriculture implements, मान लो जैसे हम लोग गवर्नमेंट आज हम लोग तरक्की कर रहे हैं तो भाई वैसे भाई टेक्नोलॉजी बढ़ रही है तो वो लोग उसे जागरूक कराता है, भाई ट्रैक्टर चलाओ, वो गाय बैल वाला सिस्टम हटाओ, आप समझ रहे हो ना, तो ये सब इम्प्लीमेंट करता है। डेवलपमेंट ऑफ कॉटेज इंडस्ट्रीज़, क्या करता है? Handloom and handicraft village industries have been promoted in order to increase job opportunities. <clears throat> गाँव में अब देखो, गाँव में अब तो भाई टाटा बिरला तो नहीं बैठा ना, तो वह जानता वहाँ मार्केट नहीं है। अब नाइकी का शोरूम गाँव में खुलेगा तो भाई ज़िंदगी में चलेगा, कभी नहीं चलेगा। तो वहाँ पे हमारा जो कल्चर होता है हैंडलूम वगैरह, cottage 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 industries, handloom, handicraft, handicraft जो चीज़ रहता है उसको क्या करता है, प्रमोट करता है ताकि वहाँ पे जॉब क्रिएट हो, ठीक है। चलिए नंबर पाँच नंबर जो है, the Panchayat Samiti are required to make special endeavour endeavour to promote the welfare of S C and S Ts. मैं एस सी हूँ तो हमारे लिए क्या करता है, जैसे हम लोग बैकवर्ड क्लास में आते हैं तो हमारे लिए क्या करता है, कुछ स्कीम्स लाता है, कुछ जैसे कि मतलब कुछ पैसे मिलते हैं हमें सरकार से, ठीक है। फिर कहीं रिजर्वेशन में मार्क्स मिलते हैं, S M P M L A का जगह या पंचायत वगैरह में हमारा कुछ रिजर्वेशन ऑफ सीट रहता है, ठीक है। फिर कुछ फ्री में चावल वगैरह कुछ मिलता मिलता है। अब क्या मिलता है देखो गांव में जाकर पता चलेगा, बट ये जो बोलता है कि कुछ कुछ ना कुछ हेल्प प्रोवाइड करता है, ठीक है।
<clears throat> Various programs were implemented to bring about improvement in the status of women and children. क्या anganwadi was set up in rural areas. Anganwadi अगर आप इस गाँव में जाते होंगे अपने गाँव में, तो वहाँ आंगनबाड़ी छोटा सा एक मतलब घर टाइप का होता है, वहाँ पे बच्चे जाके पढ़ते हैं, वो लोग को उससे क्या होता है, औरत को भी एम्प्लॉयमेंट मिल गया। अब औरत अपने हस्बैंड के सामने मतलब ब्लैंक नहीं रहेगी, she has something, she works somewhere, बच्चों को भी फ्री में एजुकेशन मिल गया। तो यही सब करता है ताकि वेलफेयर हो सोसाइटी का, ठीक है। वुमेन का भी हो गया, उससे उसका हस्बैंड में प्रेशर कम हो गया, बच्चे भी पढ़ लिए, ठीक है। अब आता हमारा क्या, सुपरवाइजरी फंक्शंस। तो Panchayat Samiti supervisor the work of the gram panchayat. जैसा कि मैंने कहा था, सो ग्राम समिति जो होता है वो Panchayat Samiti वो, अ, पंचायत ग्राम पंचायत से ऊपर होता है, तो उसका काम को ऑब्वियस बात, अगर मैं उप-, आपसे ऊपर हूँ तो मैं आपका काम देखूंगा भाई आप सही से कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो, ठीक है। दुनिया चोर है, कैरी मिनाटी को देखते होंगे तो आपको पता है दुनिया क्या है, मत देखना, ठीक है। <laughs> The samiti examines the budget of the panchayat. भाई एग्जामिन करता, मान लो अगर ग्राम पंचायत मांगा भाई मुझे सौ करोड़ रुपए चाहिए इस ग्राम में डेवलप करने के लिए, तो अगर तो समिति क्या करेगा भाई, अच्छा सौ करोड़ ओ, ले लो ले लो ले लो, कांच में तो उगरे ना, नहीं, वो क्या करेगा भाई, चेक करेगा अच्छा उसका गांव में एक्चुअली सौ करोड़ का ज़रूरत है कि नहीं है, ब्लैंकली तो नहीं ना देगा भाई, क्योंकि उसको अपने ऊपर जवाब, जवाब देना पड़ता है, ठीक है। तो यहाँ पे यही बात है। तो ये क्या करता है, एग्जामिन करता है इसका बजट क्या क्या है, कहाँ खर्चा कर रहा कहाँ नहीं कर रहा, ये चीज़ को देखता है। It exercises control over the functioning of block development of officers and assistants. Assistants क्या करता है, देखता है भाई ब्लॉक जो ऑफिसर्स लोग हैं वहाँ पे, जो सरकारी ऑफिसर लोग काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे, उसको एग्जामिन करता है, ठीक है। ये रहा सुपरवाइजरी फंक्शन, कहाँ पे वो सुपरवाइज कर रहा, समझ लेना। <clears throat> अब डेलीगेट फंक्शन जो होता है क्या होता है, देखो, अ, Integrated Rural Development Program is a major program of the government. There are a number of central centrally sponsored schemes with funds shared with fifty, fifty to fifty, मतलब फिफ्टी फिफ्टी परसेंट शेयर होता है कहाँ पे, between the central and the state होगा। यहाँ पे मैं बुक में देखता हूँ, हम्म, हाँ बुक खोल के बैठे हो ना, चलो सेंट्रल एंड द स्टेट्स था, ठीक है। The state assigns functions of to the district, ठीक है। चलो यहाँ पे आ गया द स्टेट है, यहाँ पे the state assigns functions to the district agencies and district boards. To, uh, क्या है, हाँ, boards issues direction to the panchayat samitis. The samitis are required to improve the overall quality of life in the rural areas. देखो डेवलपमेंट हो गया, सोशल वेलफेयर सब कुछ हो गया। अब देखो, अब एक तो स्टैंडर्ड ऑफ आपका लिविंग होता है कि नहीं होता, उसके लिए क्या करता है कि government, central government, state government मिलके कुछ प्रोवाइड करता है, मतलब जो कुछ डोनेट करते हैं, कुछ फंड्स राइज करते हैं जिससे कि गाँव उस गांव तक पहुँचे, ठीक है। उसका और क्या करे वो एक्स्ट्रा पैसा उनको वेलफेयर में यूज़ करे। भाई मान लो कुछ कल्चरल, कुछ, कुछ कल्चरल हो रहा वहाँ पे, कुछ फेस्टिवल हो रहा, उसके लिए पैसे लगते हैं, तो क्या सेंट्रल और सेंट्रल और स्टेट मिल क्या करेगा, पैसा फंड फंड राइज करेगा ताकि वो कल्चरल फंक्शन वहाँ पे हो जाए, अच्छे से हो जाए, लोग एंजॉय करें। तो ये सब क्या होता है आपका, देखिए ज़रूरत पूरी हो गई, आप थोड़ा आप एंजॉय कर रहे हो, तो आपका क्या होता है स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग थोड़ा बढ़ जाता है, ठीक है। ये सब में हेल्प करता है डेलीकेट, ठीक है, डेलीगेटेड, समझ रहे हैं ना, ठीक है।
चलो। <clears throat> The district level meaning of Zila Parishad. अब हम लोग आते हैं कहाँ पे? डिस्ट्रिक्ट लेवल में आते हैं। कहाँ पे? Zila Parishad, जो सबसे ऊपर रहता है एक्चुअली, ठीक है। पंचायत सिस्टम का सबसे ऊपर जो रहता है Zila Parishad रहता है। साइकिल बता देता हूँ, Zila Parishad, उसके बाद Panchayat Samiti, ठीक है, उसके बाद ग्राम सभा, ठीक है, ये याद रखिएगा। चलो क्या है, परिषद इज एन एपेक्स, मतलब highest, highest body under the Panchayati Raj, highest body under the Panchayati Raj. It coordinates activities of the various panchayat samiti's. कौन क्या करता है, बहुत से वेरियस Panchayat Samiti का एक्टिविटीज़ को क्या करता है, कोऑर्डिनेट करता है, ठीक है, कि भाई सही से काम कर रहे हो कि नहीं है। जैसे Panchayat Samiti करता है ग्राम सभा के ऊपर, अब ग्राम अब पंचायती समिति के ऊपर कौन करता है, Zila Parishad करता है, भाई तुम ठीक से काम कर रहे हो कि नहीं काम कर रहे हो, ठीक है। Zila Parishad तो क्या कहते हैं हम लोग, मोखुमा, कहाँ पे, आसाम में, ठीक है। District development council in Karnataka and Tamil Nadu में क्या कहते हैं, एंड इन तमिलनाडु, ठीक है, क्या कहते हैं, तमिलनाडु एंड, एंड कर्नाटका में डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल, ठीक है। पता नहीं लोग हिंदी से प्रॉब्लम क्या है, तो ये आपको डेफिनेशन मिल गया आपको। अब फंक्शंस आते हैं सीधा हम लोग Zila Parishad का, सेम फंक्शन सब में है, ठीक है, सेम फंक्शन सब में, अगर आप सब ऑलमोस्ट सेम मिला कर लिख दोगे ना तो कोई दिक्कत नहीं है, बस जिला सभा वाला में तो ध्यान रखियो कि सभा, सभा होता है सबसे छोटा होता है, ठीक है। आइए फिर से हम लोग आते हैं फंक्शंस क्या है, civil civic sorry civic facilities and welfare functions आता है, ठीक है। क्या करता है, construction and maintenance of public roads bridges, ठीक है, to develop land water human resource in the area, ठीक है, land water human resource development जो रहता है वो सब करता है, ठीक है। एंड हाँ क्या करता है, develop the land water and human resources of the area, मतलब ज़मीन अगर उपजाऊ नहीं तो उसको डेवलपमेंट डेवलप करता है वहाँ पे। फिर वाटर, अगर वाटर पहुँचता नहीं तो वाटर पहुँचाता है, या फिर वाटर के लिए वेल या फिर टैंक्स वैंक्स बिठाता है ताकि, और ह्यूमन रिसोर्सेज जो भी रहता है, मतलब जो ह्यूमन यूज़ करता है वहाँ पे, आदमी लोग जो नॉर्मल यूज़ करते हैं, जैसे कोई बेंच हो गया, पार्क हो गया, ये सबको डेवलप करता है, ठीक है, उस एरिया में। Establish library, educational institutions and dispensaries, क्या करता है वहाँ पे, एक डिस्पेंसरी मतलब वो मेडिकल शॉप खुलवाता है। फिर क्या करता है, लाइब्रेरी खुलवाता है, एजुकेशनल सेंटर मतलब लाइब्रेरी उसी में आ गया, बट हाँ स्कूल वगैरह जो है छोटा सा सरकारी स्कूल वो सब खुलवाता है। Promote the welfare of weaker section of the society, that जैसे कि मैं, तो हमको हम लोग क्या करता है, जो weaker section of the society उन लोगों को प्रमोट करता है कि भाई आप लोग आगे बढ़िए, जागरूक होइए, सरकार का जो जो स्कीम है वो सबको आप लोग ध्यान से मतलब यूज़ करिए, आप ही के लिए है, ठीक है। रिलीफ टाइम प्रोवाइड रिलीफ करता है कब, in times of distress, drought and scarcity. मान लीजिए कभी भी दुखद कुछ हो गया या फिर बाढ़ आ गया, सूखा पड़ गया, तो उस टाइम ये लोग हेल्प करता है, जो भी रिलीफ प्रोवाइड करता है अपने तरीके से करता है, ठीक है। अब क्या आता है, coordination and supervisory functions of Zila Parishad, देखिए क्या क्या है, ठीक है, आइए पढ़ते हैं। Zila Parishad supervises the activities of the panchayat samitis and the gram gram panchayat, जो दोनों इसके नीचे है दोनों का काम देखता है भाई सही से कर रहा है। सुपरवाइज करना मतलब है कि किसी के जो नीचे है उसको सुपरवाइज करते हैं, भाई वो काम कर रहा है कि नहीं कर रहा, समझ गए, याद रखिएगा।
तो हमारा नेक्स्ट टॉपिक आता है coordination and supervisory functions of the Zila Parishad. देखो कोऑर्डिनेशन और सुपरवाइजरी फंक्शन अगर किसी का भी पूछे ना तो इसका मतलब आप समझ जाओ कि वो अपने जो, जो नीचे वाले हैं, जो लोअर हाउस बॉडीज़ है, उनको कोऑर्डिनेट करता है कि भाई किस तरह काम करना है, फिर सुपरवाइज करता है कि वो सही से काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, ठीक है। जब भी सुपरवाइजर कोऑर्डिनेशन आ जाए समझ जाओ कि आपको चेक करना है कि भाई इसका पावर क्या है, वो इसके जो लोअर बॉडीज़ है उसको चेक करता है कि whether they are working properly और नॉट, ओके। चलो, the Zila Parishad supervises the activities of the Panchayat Samitis, okay, and the Gram Panchayat. The Zila Parishad examines and approves the budget of the Panchayat Samitis. Activities को सुपरवाइज करता है कि ग्राम पंचायत ग्राम समितिज का क्या लोग सही से काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। और मान लो ग्राम सभा या ग्राम पंचायत जो है वो लोग एक बजट मांगा, भाई मुझे सौ करोड़ रुपए चाहिए इस काम के लिए, तो भाई हाँ भाई हाँ भाई सौ करोड़ क्या पाँच सौ करोड़ ले लो, पैसे तो गांच में उगरे, ऐसा तो नहीं होता। तो भाई वो जो ग्राम जो Zila Parishad है वो क्या करेगा, चेक करेगा कि whether actually the the gram और the village needs this amount of money और नॉट, ठीक है, इतना पैसा एक्चुअली वहाँ चाहिए कि नहीं चाहिए। तो अगर चाहिए तो अप्रूव करेगा, बोलेगा नहीं नहीं तो वहाँ ग्राम इतना छोटा है, विलेज इतना छोटा है, भाई वहाँ साठ करोड़ में ये काम हो जाएगा, कुछ काम चाहिए जिस चीज़ के लिए वहाँ पे सिक्सटी करोड़ में काम हो जाएगा, अच्छे से हो जाएगा। मैं तो हंड्रेड हंड्रेड करोड़ क्यों दूँ जेब भरने के लिए, क्या नहीं देगा। तो वहाँ पे क्या किया, एग्जामिन किया कि वो लोग एक्चुअली कितना चाहिए कितना नहीं चाहिए, सही मांग रहा कि नहीं मांग रहा, फिर अप्रूव भी करता है, हाँ चलो साठ करोड़ चाहिए, सिक्सटी करोड़ अप्रूव कर दिया, ठीक है। The government promotes e-governance in order to monitor panchayat samitis and functions, including budget and accounting. क्या करता है, बजट अकाउंटिंग करता है, मतलब कॉमर्स को जो करता है, जो भी बिजनेस होता है वहाँ पे या फिर जो भी काम होता है उसको अब ई कॉमर्स ई ई गवर्नेंस करता है, इलेक्ट्रॉनिक से देखता है, ताकि कुछ भी रहे जो डिजिटली अगर रहता है ना तो आपको एकदम एग्जैक्ट वहाँ पे मिलता है कि भाई वो काम क्या कर रहा है क्या नहीं। क्योंकि अगर पेन पेपर रहता है तो बहुत बार ऊपर नीचे कर देता है, पेन से लिखना है, वाइटनर मार दिया, पेन पेंसिल लिखना है, मिटा के कर दिया, but digitally you can't just do it easily that easily, okay. तो गवर्नमेंट क्या करता है, नजर रखता है, दैट्स वाई ई गवर्नेंस वहाँ रहता है, ताकि मॉनिटर करता है Panchayat Samiti का फंक्शन सही से कर रहा है कि नहीं कर रहा। बजट अकाउंटिंग देख रहे हैं ना, बजट या अकाउंटिंग झोल यहीं पे होता है, बजट या फिर अकाउंटिंग पैसे के मामले में वहाँ पे देखता है, ठीक है। चलो आई होप आपको समझ आ गया coordination and supervisory function. I repeat guys, please आप इस बुक को नहीं देखना, अपने हाथ में प्लीज़ आप बुक रखना ताकि आपको क्लियर समझ आए, ठीक है। मैं आपको अपने बुक से ही समझा रहा हूँ, वो पेज आपको बस है कि भाई मैं किस टॉपिक पे आपको समझ आएगा। Please keep the book in front of you, मैं शुरू से आपको बता रहा हूँ, ठीक है। चलो, and mark the points which I am telling. Advisory and financial functions जो है वो क्या आता है, the Zila Parishad tenders to advise to the state state government regarding need of people in rural areas. अब Zila Parishad बोलेगा भाई स्टेट गवर्नमेंट, देखो वहाँ से अब गांव में बहुत सारे क्या होता है ना, डॉक्टर वगैरह उतने रहते नहीं अच्छे, तो Zila Parishad क्या बोलेगा भाई आ, या, मेरा गांव इतना बड़ा है, यहाँ पे कोई डॉक्टर नहीं है, कोई इंजीनियर नहीं है, कुछ काम के लिए। तो स्टेट गवर्नमेंट क्या करेगा भाई, अच्छा ठीक है, एक डॉक्टर, एक सरकारी डॉक्टर, दो डॉक्टर, तीन डॉक्टर को भेज दिया, भाई इस गाँव में तुम्हारा पोस्टिंग है, वहाँ जाके काम करो, ठीक है।
फिर तुम्हारा जो इंजीनियर्स है भाई, कुछ डेवलपमेंट के लिए इंजीनियर्स चाहिए तो कहाँ से इंजीनियर, शहर से तो इंजीनियर खुद पे चल के नहीं ना आएगा। तो एक Zila Parishad बोलेगा भाई मुझे एक स्कूल बनाना है, एक सिविल इंजीनियर की ज़रूरत है। स्टेट गवर्नमेंट क्या करेगा, अपना कुछ अच्छे दो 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 या तीन सिविल इंजीनियर्स को भेजेगा, भाई वहाँ जाके जो डेवलपमेंट करना वो करो, ठीक है। The receive funds from the union and the state government which is distributed among the panchayat samitis. Zila Parishad क्या करता है, रिसीव करता है फंड्स जो है या फिर जो पैसे है वो रिसीव करता है कहाँ, स्टेट एंड सेंट्रल से, और उसे क्या करता है, डिस्ट्रीब्यूट कर देता है समितिज़ में, और समिति क्या करता है, पंचायत में डिस्ट्रीब्यूट करता है, ठीक है। साइकिल आप समझ रहे हो ना, ऐसे काम करता है, ठीक है। चलो नेक्स्ट है डेवलपमेंट। देखा तीनों चीज़ same, advisory, financial functions, coordination, supervisory functions and development function और सिविल फैसिलिटी, जो चारों फंक्शन है तीनों में सेम है, जस्ट है कि एक के ऊपर एक आ रहा है कि भाई इसको वो सुपरवाइज करता है और सभा में कोई सुपरवाइज किसी को नहीं करता, ठीक है। चलो development function, the Panchayat Raj institutions all the levels of under will undertake many development functions such as irrigation schemes, rural electrification, poverty alleviation programs and public distribution systems. अब पंचायती राज जो क्या करता है, ऑल द लेवल्स मतलब क्या करता है, देखो इरिगेशन फैसिलिटीज़ चाहिए वहाँ पे, मतलब इलेक्ट्रिफिकेशन चाहिए, ठीक है, फिर पॉवर्टी हटाने का जो प्रोग्राम्स है ये सब वहाँ पे चलाता है ताकि वो ये सब चीज़ को टैकल कर पाए, ठीक है, ये सब चीज़ को हटा पाए, ठीक है। These are the development functions. तो हमारा अब यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस मैंने टिक कर दिए जो कि इंपॉर्टेंट है, आप प्लीज़ देख लेना। यहाँ बहुत सारे इंपॉर्टेंट है, हाईएस्ट ऑर्गन्स, ये सब एक्चुअली सिलेबस में दिया हुआ नहीं है, बट हाँ mention into supervisory functions वगैरह, any to civic and development functions, ये सब भी करना। मैंने मेंट मेंट जो होता है ना, what is meant by, what is meant by, ये जो इंपॉर्टेंट है मैंने वहाँ टिक कर दिया, प्लीज़ देख लेना, ठीक है। अब हमारा लास्ट चैप्टर आता है क्या, Municipal Corporation, ठीक है। Municipal Corporation क्या होता है, अब हम लोग आ गए गाँव से उठकर शहर में, शहर में आ गए, ठीक है। चलो, an elected body that is responsible for running the civic affairs is of a large city and looking after various needs of the people who live there, ठीक है, समझ गए। लार्ज सिटी में जो भी जो फंक्शंस होता है जो कि संभालता वगैरह, वो म्यूनिसिपैलिटी, Municipal Corporation करता है, और जाके बहुत सारे पीपल रहते हैं, ठीक है। लार्ज मतलब शहर आ गया तो समझ रहे हैं पॉपुलेशन कितना बूस्ट हो गया गाँव से, ठीक है। बस, और उसके यही ये जानने का तो ज़रूरत नहीं है आपको, जो नीचे जो जो बोल्ड लेटर है बस वही आपको पढ़ना है। सीधे आओ कॉम्पोजिशन भी आपको उतना जानने का ज़रूरत नहीं है, ठीक है। सीधे आओ फंक्शंस पे, ठीक है। <clears throat> ऑब्लिगेटरी फंक्शंस, डिस्क्रिशनरी फंक्शंस, जो दो नॉट मच वैल्यू नाउ जो भी है, distinction is not much value now, हमें सीधे फंक्शंस पर उतरना है, ठीक है। ऑब्लिगेटरी फंक्शंस क्या क्या है, मैं बुक खोल लेता हूँ एक बार, एक सेकेंड।
हाँ चलिए सही जा रहे हैं। ऑब्लिगेटरी फंक्शंस में हम आते हैं, ठीक है। पहला देखो है public health and sanitiser, sanitization, जैसे कि वहाँ पे था वेलफेयर सैनिटाइजेशन जो वगैरह। क्या कहता है, this is required, this, this will require establishment and maintenance of hospital, dispensaries, maternity homes, child welfare centres. This all need to dispose garbage, rules against adulteration, milk, food stuffs. ये सब क्या करते हो शहर में सबसे मेन क्या होता है, सैनिटाइजेशन, सफाई रहेगा तो बीमारी नहीं फैलेगा। हेल्थ, हेल्थ के हेल्थ चीज़ को सबसे जो मेन होता है क्या करता है, डिस्पेंसरीज को अप टू डेट करता है, मेंटेन करता है, हॉस्पिटल्स को, फिर बच्चों लोग का, बच्चे लोग का जो भी स्कीम्स आता है उसको उसको देखभाल करता है। फिर जो प्रेग्नेंट औरत रहती है उन लोग के लिए मेटर्निटी होम जो रहता है वो लोग का देखभाल मेंटेन करता है ताकि सब फंक्शन सही से करते रहे, ठीक है। तो ये रहा पब्लिक हेल्थ एंड सैनिटाइजेशन वाला, सैनिटाइजेशन वाला पॉइंट, ठीक है। सेकंड है इलेक्ट्रिसिटी एंड वाटर सप्लाई। देखो बेसिक से चीज़ है, इलेक्ट्रिसिटी एंड वाटर सप्लाई सबको जरूरत है, तो इलेक्ट्रिसिटी एंड वाटर सप्लाई को मैनेज करता है, ठीक है। This needs water supply for domestic industrial purposes, street lights and supply of electricity. कुछ समझाने का चीज़ नहीं है। नेक्स्ट आता क्या है, education and sports. The corporation establishes primary and secondary schools, night schools and adult, uh, education centers. Corporation that make provision for amenities such as park and playgrounds. देखो स्कूल्स ही बनवाता, सरकारी स्कूल बनवाता जाके जहाँ के, अ, प्राइमरी स्कूल जैसे के जी टू फाइव हुआ, किंडर गार्डन वगैरह हुआ, प्राइमरी स्कूल, सेकेंडरी स्कूल जो होता है सिक्स से लेकर टेन तक या ट्वेल्व तक जो होता है वो सबको सेटअप करता है ताकि बेसिक एजुकेशन प्रोवाइड कर सके। फिर एक स्कूल प्रोवाइड करता है जहाँ पर नाइट स्कूल होता है, जो मेरे ज-, जैसे मैं डॉन बॉस्को स्कूल का हूँ तो नाइट स्कूल हमारे को-, कॉलेज स्कूल में होता था, अ, वहाँ पे गरीब लोग फ्री में पढ़ते थे, ठीक है, वो भी कराता है। फिर ए-, एडल्ट लोग को भी जैसे बहुत सारे जो, अब जैसे मैं दादू जी है, दादू है वो पढ़े लिखे नहीं है, तो उनको, उनके लिए भी एक स्कूल खोला जाता है ताकि वहाँ पे वो जाके जो बेसिक्स नॉलेज है उनको प्रोवाइड किया जा सके, ताकि भाई किसी को भी एक बेसिक्स नॉलेज तो ज़रूरत है ना कि क्या लाइफ में क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा, ठीक है। अब भाई पढ़ाई का बात छोड़ो, हमारे ऐसा लड़के पार्क्स भाई चाहिए, प्ले ग्राउंड चाहिए, ये सब भी सेटअप करता है ताकि थोड़ा आपका लाइफ में इंजॉयमेंट हो। Public works, the duties dis, uh, the duties discharged by a corporation include maintenance of roads and bridges, roads and bridges को मेंटेन करता है, ठीक है। Town planning, framing of rules of housing and shopping complexes. देखो town planning in the sense होता है, आप भाई छोटे से गली में दस तल्ला बिल्डिंग तो नहीं खड़ा कर सकते, तो यहाँ पे वो रोक टोक करेगा। तो टाउन प्लानिंग भाई इस जगह पे ऐसे होना चाहिए, नली नदी नाले जो होते हैं सेटअप करता है। शॉपिंग कॉम्प्लेक्सेस कहाँ खुलने चाहिए, इंडस्ट्रीज़ कहाँ खुलने चाहिए, ये सभी लोग रेगुलेट करता है, ठीक है। स्लम इंप्रूवमेंट प्रोग्राम्स, जो भी जो गरीब जो झोपड़पट्टी होते हैं जितने भी होते हैं ना, उनको इम्प्रूव करने का प्रोग्राम्स करता है कि भाई झोपड़ से कर, कैसे इम्प्रूव करके छोटे छोटे घर दिया जा सके, जो भी मतलब स्लम, या फिर वहाँ पानी कैसे पहुँचाया जा सके, या फिर उन लोगों को सैनिटाइज कैसे किया जा सके बीमारी से बचाने के लिए, क्योंकि उन लोगों को तो इतना एजुकेशन नहीं ना रहता, ठीक है। तो ये सब भी काम करता है। पब्लिक कन्वीनियंस, जैसे कि बस बस बस, अ, बस स्टैंड बना दिया, या पब्लिक कन्वीनियंस के लिए जो जो चीज़ आपको लगता है, एक मेडिकल शॉप खुलवा दिया, बस बनवा दिया, अ, घाट में होता है ना, न, पोखर है, पॉइंट के सामने घाट बना दिया ताकि पब्लिक यूज़ कर सके, पार्क्स बना दिया, पब्लिक कन्वीनियंस जो भी लगता है।
Record of death and birth certificate, जैसे कि मैंने बोला ना पॉपुलेशन काउंट में हेल्प करता है, या फिर कोई भी स्कीम लागू करने के लिए आपको एक गवर्नमेंट को नॉलेज होना चाहिए कि भाई इस पॉप-, इस एरिया में कितने पॉपुलेशन है। अब दस जन का मतलब दस लोग रहते हैं, अब पाँच जन के लिए भेजा है तो फिर तो पाँच बाकी रह गए ना, या दस लोग हैं बीस जन का भेजा तो फिर दस तो बीस हो गए। तो ये सब चीज़ वहाँ पे रिकॉर्ड होता है बर्थ एंड रेट, इसलिए डेथ ऑफ बर्थ रिकॉर्ड किया जाता है। मिसलेनियस फंक्शंस जो कि होता है, क्रीमेशन ग्राउंड बनाया जाता है, ब्यूरल ग्राउंड बनाया जाता है, ठीक है। मेंटेनेंस फायर सर्विस, कहीं पे आग उग लग गया जो फायर ब्रिगेड होते हैं वो सबको भी मेंटेन करता है, ठीक है। अब हमारा आता है डिस्क्रिशनरी फंक्शंस। नंबर वन क्या, ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज़ आता है। लोकल अथॉरिटीज़ में manage a bus service for carrying people from one place to another. Bus service चलाता है ताकि सरकारी बस चलते हैं ना हर जगह, वो चलवाता है। सेंट्रल एक्टिविटीज़, Municipal Corporation में establish libraries and museums. Municipal corporation क्या करता है, लाइब्रेरीज और म्यूजियम को सेट करता है। भाई किसी को भी लाइब्रेरी पढ़ने जाना चाहिए, पढ़ पढ़ने जाता है लाइब्रेरी चाहिए रहता है, वो सेटअप करता है। म्यूजियम चाहिए ताकि अपना हिस्ट्री को देख सके भाई क्या था पहले क्या नहीं। कल्चरल एक्टिविटीज जो ड्रामा, म्यूजिक, पेंटिंग वगैरह जो होता है वो सब Municipal Corporation करता है। ये सब कुछ समझाने का है नहीं, ठीक है। फिर आपका आता है, आपका यहाँ पे आता है स्पोर्ट्स एंड रिक्रिएशंस आता है। ऑर्गेनाइजर्स क्या फेयर्स करता है, मतलब मेला होता है, एग्जीबिशंस होता है, रेसलिंग इवेंट्स, रेसलिंग इवेंट्स कुछ एग्जांपल दिया है। कोई भी क्रिकेट होता है ना, लोकल क्रिकेट मैच करवाता है, फुटबॉल मैच करवाता है, या फिर कोई मेला लगवाता है, ये सब काम करवाता है। अर्बन फॉरेस्ट्री क्या करता है, देखो polluted, they are they there are substances that pollute the water, air, atmosphere of a big town. Urban forestry को may in may be encourage for protection of the environment. Forestry क्या करता है, जैसे शहर में क्या पेड़ वेड़ कम रहते हैं, सब तो बिल्डिंग बन जाते हैं, तो अब क्या करता है ये लोग, क्या करता है कि भाई वहाँ पे पेड़ वेड़ उगवाता है ताकि देखो अब कार तुम बंद तो नहीं कर सकते, फैक्ट्री तुम बंद तो नहीं कर सकते ना, तो उसका उसको अपोजिट उसको आप टैकल करने क्या कर सकता है, प्लांट तो उगा सकते हो, ये वही करता है, ठीक है। फॉरेस्ट्री बढ़ाता है, प्लांट ग्रीनरी बढ़ाता है, ठीक है। Welfare services, corporation expected to launch family welfare schemes and to undertake poverty alleviation programs, ठीक है। सेम चीज़ रिपीट हुआ। Look after public distribution system जो भी है, पब्लिक को कैसे सर्विस प्रोवाइड कर सके उसको देखता है, ठीक है। तो ये रहे हमारे फंक्शंस। अब हमारा आता है लास्ट टॉपिक है क्या, हाँ लास्ट टॉपिक आ गया, म्यूनिसिपैलिटीज़, नगर पालिका, ठीक है। देखते ये क्या है, municipal meaning of municipal committee, नगर पालिका, an elected body that is responsible for running the civic affairs of a smaller town और an urban area. It looks after people need, uh, it looks after many needs of the people such as health, sanitization, water supply, fire services, street lights, urban. Same काम ये भी करता है, जैसे कि जो विलेज पार्ट में था, Zila Parishad के नीचे जो था समिति था, समिति के नीचे जो था सभा था, सेम यहाँ पे Municipal Corporation के नीचे आता है, म्यूनिसिपल कम्युनिटी आता है। करता यही है, वो क्या, क्या करता है, सुपरवाइज करता है, ठीक है।
<clears throat> कॉम्पोजिशन आएगा नहीं, सिलेबस में दिया हुआ नहीं, सिर्फ फंक्शंस बोला गया है। ऑब्लिगेटरी फंक्शंस पहला क्या है, पब्लिक है health and sanitization. The municipality takes responsibility of maintaining hospital, फिर से hospital, dispensaries, cleaning public lanes, रास्ता साफ करना, preventing the sale of rotten food stuffs and adulterate adulterated milk, ये सबको बंद करता है। मतलब जो दूध पीने लायक नहीं है वो सबको सेल बंद करता है, या फिर जो खाना वगैरह जो सड़ गया है वो सबका सेल पे रोकता है, चेक करता है। रोड का सफाई वगैरह जो होता है ये लोग करता है। हॉस्पिटल, डिस्पेंसरी जो सरकारी होते हैं उन पे ये लोग ध्यान रखता है कि ये लोग सब सही से काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे। Number two, the basics that I told you, electricity and water supply. जो बेसिक्स है, water supply, safe drinking water मिलता है कि नहीं मिलता, electricity for domestic and commercial use मिलता है कि नहीं मिलता, ये लोग उस चीज़ को ध्यान रखता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका क्लास नाइन का जो Civics है वो ख़त्म होता है, ठीक है। आप प्लीज़ इस पूरे वीडियो को देखिएगा, प्लीज़ शेयर करिएगा। लास्ट मोमेंट मैं आपको पूरा बना दिया हूँ, आपको आराम से पूरा बस पढ़ना है, ठीक है। पूरे वीडियो एक घंटे का, मैं जानता हूँ बहुत बड़ा वीडियो बना है, लेकिन आपको प्लीज़ ये आपको पूरा पढ़ना पड़ेगा, तो आपका Civics खत्म हो जाएगा। आपको बुक खोलने का ज़रूरत, बुक इसलिए खोलना है कि मैं आपको समझ आए मैं किस टॉपिक को पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। तो आपको बुक के थ्रू या फिर किसी टीचर का नोट्स की ज़रूरत नहीं, जो सिलेबस में दिया गया मैं उसके थ्रू पढ़ाया हूँ, ठीक है। That then this is more than enough, more than enough to pass in tomorrow's या डे आफ्टर टुमारो जो टेम्प्रेरी एग्जाम है उसमें पास करने के लिए काफ़ी है, ठीक है। तो this is all in the video, hope you like it. Please do like, share and subscribe our channel. इसका प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा ताकि आपको हेल्प मिले। And all the best for tomorrow. May God bless you, love you all.